जो ऑनलाइन है, जो ऑफलाइन है, आप सभी को आ, वेलकम, स्वागत है इस क्लास में। कल हम लोगों ने निबंध का जो इस बार बीपीएससी में आया था उसके बारे में चर्चा की थी। उसी में से आज हम एक निबंध को खोलेंगे। जो पहला वाला निबंध था उसको खोल करके देखते हैं। ज़रूरी नहीं कि ये निबंध आएगा, लेकिन इस तरह के निबंध को कैसे डील करना है, कैसे उसको डिस्कस करना है, कैसे समझना है, क्या हमको लिखना है, लिखते समय क्या सावधानियां बरतनी है, किस दिशा में अपने निबंध को, एसेस को ले जाना है, ये सब चीज़ें हम लोग समझ सकते हैं। हम कल भी क्लास में आपके साथ डिस्कस किए थे कि निबंध क्या आएगा ये हमको भी नहीं पता, आपको भी नहीं पता, क्योंकि निबंध का सिलेबस ही नहीं है। जिसका सिलेबस नहीं उसके बारे में हम कुछ कह नहीं सकते हैं। तो ऐसी स्थिति में जब दुश्मन कौन है ये पता ही नहीं है तो क्या करें? अपनी तलवार को हमेशा रेडी रखें, कोई आ जाए, चाहे वो जंगली जानवर हो, शेर हो, सुअर हो, बंदर हो, चाहे आदमी हो, बस हमको मारने का तरीका आना चाहिए। बाकी सामने कौन आ रहा है इससे मतलब नहीं है। आ जाओ भाई, ठीक है ना। तो उसमें जो पहला निबंध था बीपीएससी में इस बार जो आया है वो था धर्म के बिना विज्ञान नांगर छै और विज्ञान के बिना धर्म आन्हर छै। ठीक है, तो मूलतः ये जो भाषा प्रयोग की गई है मैथिली है, इतना तो आपको पता ही होगा, छह से पता चल जाएगा उसमें कितना क्षय नहीं हुआ है, ठीक ना। हाँ, खैर, लेकिन इसका एक बैकग्राउंड मैं आपको बता दूं। ये जो कहावत है ये ओरिजिनली गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर और अल्बर्ट आइंस्टीन के बीच में जो डायलॉग हुआ था उस डायलॉग का एक हिस्सा है। ये जो स्टेटमेंट है ये ओरिजिनली कहाँ से आया? हाँ, कन्वर्सेशन हुआ था किसके किसके बीच में? गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर के बीच में और एल्बर्ट आइंस्टीन के बीच में, ठीक है ना। तो ओरिजिनली ये स्टेटमेंट रविन्द्रनाथ टैगोर के सामने अल्बर्ट आइंस्टीन ने कहा था। मैथिली उनको थोड़े आती होगी, ठीक ना। नहीं, ऐसा था ना, देखिए ऐसा है कि ये कन्वर्सेशन किसके साथ हो रहा है? टैगोर साहब के साथ हो रहा है, ठीक है ना। तो यस प्लीज, टैगोर साहब कहाँ थे? बंगाल में, बंगाली आदमी। मैं एक अनुमान लगा सकता हूँ, कहीं इस तरह का कोई ऑथेंटिक वो साक्ष्य नहीं है कि आ, तो पहले बिहार भी था ना? ठीक है, तो कहीं ना कहीं वो आया होगा कन्वर्सेशन में, जिस रूप में भी आया हो, तो वो एक झलक मिल सकती है। हम ये नहीं कह सकते हैं कि ओरिजिनली अल्बर्ट आइंस्टीन को मैथिली भी आती होगी, ठीक है। तो science without religion is lame. Science, अगर इसको इंग्लिश में क्या कह सकते हैं, science without religion is lame and religion without science is blind, ठीक है ना। ये इसका सेंस निकल के अगर अंग्रेजी में इसका एक्चुअल वर्जन हम देखें तो ये मिलेगा। तो ये स्टेटमेंट वास्तव में दिया गया है अल्बर्ट आइंस्टीन का। और एक चीज़ और बता दें, ये मैं आपको बैकग्राउंड के लिए बता रहा हूँ, अदरवाइज इसकी कोई ज़रूरत नहीं है कि वो स्टेटमेंट किसने दिया है। स्टेटमेंट से कोई मतलब नहीं होता है निबंध में। उस स्टेटमेंट की हम क्या एनालिसिस करते हैं ये ज़्यादा मायने रखता है, ठीक है ना। तो पहली बात ये कि कुछ आपको इसके बारे में समझ में आ रहा है, कुछ आप लोगों से ही पूछूं फिर आगे चलता हूं। इसका अगर आपसे कुछ पूछा जाए कि भाई कुछ इसके बारे में आपने कुछ समझा होगा, कुछ सोचा होगा, तो ज़रा बताइए, कुछ समझ में आ रहा है? बाकी तो मैं समझाऊंगा ही, मेरा तो काम ही है, लेकिन ये वाला रेड लाइन, रेड जोन में, ब्लैक जोन में मत जाइएगा। और ब्लैक जोन जितना दिखाई दे रहा है उससे ब्लैक जोन और जो है ना वो ब्लैक होल है। इसका अर्थ क्या समझते हैं, अगर इसका सिर्फ मीनिंग क्या आप समझते हैं? हाँ, इस लाइन का अगर हम कह दें कि सिंपल सा आप अर्थ बताइए तो अर्थ क्या लगाएंगे?
धर्म और विज्ञान एक दूसरे के पूरक।
पूरक हैं, ठीक है, यही लगाएंगे ना, ठीक है ना। Science and religion are complementary, एक दूसरे के क्या है, पूरक हैं या इंटर रिलेटेड है, ये भी कह सकते हैं। और कुछ, और कुछ सोच सकते हैं?
इससे कहते हैं ना जो जीने का तरीका होता है और उसी तरह से वो ए आई है वो भी तो एक हमारा लाइफ का पार्ट पार्ट बन गया है।
हाँ,
तो दोनों तो एक दूसरे से।
इंटरलिंक है, चलिए,
Both are single.
हाँ हाँ,
धर्म और विज्ञान अगर विज्ञान नहीं रहे तो धर्म विनाशकारी की ओर भी देखा जाता है। जैसे जानते हैं सबसे गाँव में देखते होते हैं
क्या,
जो जादू टोना होता है, अगर विज्ञान अगर नहीं रहता तो उसको साबित नहीं कर पाते, साबित नहीं किया तो यहाँ पे धर्म धर्म के बिना विज्ञान विज्ञान नहीं कर सकता और विज्ञान के बिना धर्म के आगे
हाँ,
धर्म के बिना विज्ञान के बिना धर्म आगे चल सकता है। जैसे ये तो उसमें धर्म था, धर्म तो इसीलिए लाया गया था कि उससे कर्मकांड ना बढ़े, धर्म का एक अंदर ही काम में रहे इंसान तो उस तरीके से जिए।
नहीं उसका गलत निकाला जा सकता है।
त्यौहार जैसे हिंदू त्यौहार में हम दीपावली मनाते हैं, होली मनाते हैं तो धर्म के अंदर, हम मुस्लिम धर्म के अंदर वो अपने तरीका से मनाते हैं। तो हम दोनों में डिफरेंस ये है कि वो अपना लाइफ अलग दूसरे तरीके से जीते, हम अपने दूसरे तरीके से जीते।
ठीक है, चलिए। हाँ,
धर्म और विज्ञान एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। धर्म और विज्ञान को एक साथ लेके चले तो समाज का ज़्यादा विकास होगा, समाज ज़्यादा सकारात्मक होगा, तर्कसंगत होगा।
और कुछ?
अलग करना अच्छा नहीं होगा मेरे हिसाब से।
और कुछ? चलिए, और कोई कुछ बोलना चाहता है? देखिए बोलेंगे, देखिए एक चीज बताएं, आपको इंटरव्यू में बोलना ही है, वहाँ आपकी जगह कोई और नहीं बोलेगा, इसलिए बोलने की आदत सीख लीजिए। यहाँ एक आदमी के सामने आप बोल रहे हैं, वहाँ कम से कम चार से पाँच रहेंगे, ठीक है ना। तो पाँच को झेलना बड़ा मुश्किल होता है, तो एक धीरे धीरे झेलने की आदत डाल लीजिए, ठीक है।
सर साइंस को मेरे तरीके से मैंने जहाँ तक समझा है, साइंस तो वो होगा जैसे प्रॉब्लम, किसी भी प्रॉब्लम का सोल्यूशन फ्यूचर में हो, that is science. अगर सोल्यूशन नहीं है तो that is not science, just example no science purchase of knowledge.
चलिए अब आपको मैं सोचने का एक तरीका देता हूँ, अभी तरीका देता हूँ, ठीक है ना। और उस तरीके के पहले एक बात आपको बता दूं, धर्म के बिना विज्ञान नांगर है और विज्ञान के बिना धर्म आनर्च है, ठीक है। यह प्रचलन में, लोकोक्ति क्या है, प्रचलन में है बिहार में या ईस्टर्न पूर्वांचल वाला जो क्षेत्र है उसमें भी प्रचलित है। लेकिन जब हम निबंध लिखेंगे ना तो कोशिश ये करिए कि इसको जनरली हम लोग क्या यूज करेंगे, सामान्य अर्थ में क्या शब्द इस्तेमाल करेंगे, हुँ? क्या इस्तेमाल करेंगे? लंगड़ा, ठीक है ना। सामान्य अर्थ में इस्तेमाल करेंगे ना, तो भाषा की और व्यक्तित्व की एक शिष्टता होती है। शिष्टता समझ रहे हैं ना, उसके एक एटिकेट्स होते हैं, उसकी में एक सॉफ्टनेस होती है। आप कैसे बात करते हैं, किस तरीके से बात करते हैं, वह आपकी पर्सनालिटी को रिफ्लेक्ट करता है। तो कभी भी आप उसको लंगड़ा मत लिखिएगा, हाँ, कभी भी आप उसको लंगड़ा मत लिखिए। या हम ये भी लिख सकते हैं, इसको हम थोड़ा सा और सॉफ्ट बना दें कि भाई जिसका एक पैर ना हो, ठीक है ना, या वह आ, अपने एक पैर से का ही प्रयोग करता हो या दोनों पैरों का पूरी तरह प्रयोग करने में असमर्थ हो, ये भी कह सकते हैं। है? हाँ, थोड़ा शारीरिक रूप से विकृत, थोड़ा सा वही फिर गड़बड़ हो जाएगा कि भाई वो अपने दोनों पैरों को पूरी तरह से प्रयोग करने में असमर्थ है या दोनों पैरों का अपना या एक ही पैर का प्रयोग कर पाता है, कुछ ऐसा कर सकते हैं ना। तो अगर हम ऐसा लिखेंगे या किसी को बोलेंगे भी तो उसको ज़्यादा बुरा नहीं लगेगा, ठीक है ना। कई बार एक संस्कृत में कहावत है, सत्यम ब्रूयात प्रियम ब्रूयात असत्यम, लेकिन अगर असत्य है लेकिन असत्य, सत्यम ब्रूयात अप्रियम न ब्रूयात, मतलब सत्य है प्रिय है बोलिए, सत्य है लेकिन अप्रिय है तो मत बोलिए, उसका पूरा सेंस यही है। तो कभी अगर आपको लिखना हो ना तो आप इस तरह से कि लंगड़ा है वो, वो अंधा है, वो काना है, तो ऐसे शब्द का प्रयोग क्या करेंगे, एक अच्छी पर्सनालिटी आपकी रिफ्लेक्ट नहीं करेंगे। एक अधिकारी से हम अपेक्षा नहीं करते हैं कि वह इस तरह के शब्दों का प्रयोग करे। इसीलिए आप देखेंगे पहले हम उसको विकलांग बोलते थे, विकलांग को मोदी जी ने क्या कन्वर्ट कर दिया, दिव्यांग कर दिया। तो दिव्यांग कहने का सेंस यही है कि भाई हम उसकी जो मनोदशा है जिस व्यक्ति की, वो जिस चीज़ को सुन करके उसके अंदर एक निगेटिव फीलिंग आती है, उस उस शब्द का हम प्रयोग ही ना करें। तो एक अपने निबंध में जब भी लिखिएगा तो इस डायमेंशंस को ध्यान में रखिएगा कि इस तरह के नकारात्मक जो शब्द हैं वो प्रयोग में न आए तो अच्छा है, ठीक है। अब एक जो दूसरा मैं आपको दिखाना चाहता हूं एंगल, ये एंगल समझिएगा। आप लोगों ने जो एंगल देखा समझा वो आपको 40 से 50 परसेंट नंबर दिलाएगा। अगर उसी एंगल पे जो आपने अभी समझा है, हमारे साथ शेयर किया है, 40 से 50 परसेंट नंबर देगा आपको। लेकिन 50 परसेंट से 70 और 80 परसेंट के जो जर्नी है ना, वो अभी आप कर लेंगे और मैं आपको समझाता हूँ, ठीक है। धर्म के बिना विज्ञान क्या है, आ जाते हैं, ठीक है ना, एक पैर का है, या कह लेते हैं एक बार नांगर है। इसका मतलब है, नांगर का मतलब या हैंडीकैप्ड का मतलब या लैम का मतलब या लंगड़े का मतलब क्या, वो काम तो कर सकता है लेकिन वो फुल फ्लेज या अपनी जितनी भी उसकी कैपेसिटी है, क्षमता है, उस पूरी क्षमता के साथ काम नहीं कर सकता। ऐसा नहीं कि काम नहीं करेगा।
काम करने की पूरी क्षमता जितनी होनी चाहिए, एक पैर न होने की वजह से वह उतनी पूरी क्षमता के साथ काम नहीं कर सकता है। या इसको हम दूसरे सेंस में अगर हम थोड़ा सा मैथमेटिकली आपको समझाएं तो हम क्या कह सकते हैं कि भाई अगर विज्ञान है और विज्ञान में धर्म नहीं है तो विज्ञान कितना परसेंट काम कर सकता है? 50%। अगर हम थोड़ा सा मैथ की तरफ ही चले जाएं तो अभी भी अगर धर्म के बिना विज्ञान 50% काम कर सकता है, हैंडीकैप्ड ही है ना भाई, मरा नहीं ना है, जिंदा है ना, ठीक है। दूसरी तरफ विज्ञान के बिना धर्म आन्हर है। आन्हर का मतलब तब तो काना होता है, ये भी मत कहिएगा काना होता, लेकिन ये शब्द इस्तेमाल नहीं करना है, ठीक है ना। लेकिन अगर एक कान का होता तो हम क्या बोलते हैं? काना, ठीक है ना, ठीक है। तो पूर्ण रूप से अंधा है, यानी कि यहां पर जो प्रॉब्लम है वो 50% नहीं है, 100% है, ठीक है ना। जैसे अभी हम आपसे चलें टकरा जाएं तो क्या कहा, अरे एकदम अनहरे बका, ठीक ना। तो यहां पर क्या हुआ, हम भी देख रहे हैं आपको, आप मुझे भी देख रहे हैं, फिर भी टकरा गए तो क्या कहला कि एकदम अनहरे होगा, हाँ ठीक है। तो कहने का सेंस क्या हुआ कि यहाँ पर 100% जो है देखने के बावजूद, आंखों के बावजूद दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर 50% का इश्यू है, सॉरी यहाँ पर 50% का और यहाँ पर 100% का इश्यू है। यानी कि अगर विज्ञान में धर्म ना हो तो 50% गाड़ी चल सकती है, हम ऐसे समझें तो। और दूसरी तरफ लेकिन विज्ञान के बिना धर्म, धर्म में अगर विज्ञान ना हो तो गाड़ी एकदम ही नहीं चल सकती, 100% नहीं चलेगी। ये एंगल समझ में आया?
Yes sir.
अब कुछ एंगल समझ में आ रहा है? अब सोचिए, ठीक, आप समझ आ रही है? तो कहने का इसका सेंस, अब सेंस क्या निकल के आएगा? अब जो आप सेंस लगा रहे थे तो यहां पर आप जो सेंस लगा रहे थे उसमें 50 था कि धर्म के बिना विज्ञान और विज्ञान के बिना धर्म अलग अलग है, लेकिन दोनों मिल जाए तो एक दूसरे के क्या हो जाएंगे, पूरक हो जाएंगे। लेकिन पूरकता कितनी, कंप्लीमेंट्री जो है एक दूसरे के, वो कितनी है उसकी? यहां पर तो कितनी और यहां पर इस एंगल को भी तो समझना है। ये भी तो कह सकते थे कि नहीं भैया क्या हो सकता है, विज्ञान के ध-, बिना धर्म जो है लंगड़ा है, नांगर छे, और धर्म के ने बिना विज्ञान आनर छे, ऐसे लिख दे तो क्या होगा? इसी को रिवर्स कर दीजिए, ऐसा हो सकता है? अगर ऐसा हो सकता था तो उन्होंने कहा, अल्बर्ट आइंस्टीन तो कोई आम आदमी था नहीं, तो उसने क्यों नहीं कहा कि भाई धर्म के बिना विज्ञान जो है अंधा है और विज्ञान के बिना धर्म जो है वो लंगड़ा है? कौन कह रहा है? ठीक है, तो उल्टा भी कह सकता था, उसने कहा तो यही है, लेकिन इसका उल्टा भी कह सकता था, उसने उल्टा तो कहा नहीं। क्या हम उल्टा कह सकते हैं? क्या नहीं, क्यों नहीं कह सकते हैं?
धर्म नहीं रहेगा तो विज्ञान की बन सकती है, आगे चल सकती है, लेकिन विज्ञान से तो धर्म चलती नहीं है। ये तो साइकोलॉजिकली होती है धर्म, और और विज्ञान साइंस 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 नॉलेज बेस्ड होती है।
देखिए अब, हाँ, हम्म,
ये बहुत सारे सेक्टर में हम इसको देख सकते हैं। हम इसको
हाँ,
नहीं भैया धर्म है तभी हम विज्ञान को वहाँ पे ला रहे हैं, जैसे कि समाज सुधारने में।
नहीं, आप दूसरे उल्टा चले गए। हाँ सत्याराज कुछ कहना चाहते हैं जरा उनका, हाँ बोलिए। ठीक है, तो ये एंगल समझ में आया कि हम, ठीक है, पूरक का मतलब भाई पचास परसेंट, भाई पौआ लेना है सौ रुपया का है ना, हमारे पास सौ रुपया तुम्हारे पास सौ, तो क्या करो, पचास तुम मिलाओ पचास हम मिलाएं, ठेके पे चलते हैं लेकर के आधा आधा बांट लेंगे, ठीक है ना। तो वो वाला जो आपने बताया ना, वो वाला सिस्टम है।
कोई ज़्यादा ले लिया तो ज़्यादा ले लिया तो।
<laughs> नहीं नहीं, दोनों की नज़र रहती है। <laughs> ऐसा नहीं होगा। बेईमान आदमी बंटवारा जो करता है चोरी का, या चोर आदमी ईमानदारी से करता है, हमेशा याद रखिएगा, चोरी का सामान का जो बंटवारा होगा हमेशा क्या होगा, बहुत ईमानदारी से होगा, वो भी ईमानदार होता है एक मामले, मामले में, ठीक है। तो ऐसा नहीं हो सकता था, क्यों नहीं हो सकता था ये भी समझिए, और हो सकता है ये भी समझिए। अल्बर्ट आइंस्टीन की दृष्टि से देखें तो ये सही है, क्यों सही है? कि आइंस्टीन का यह मानना है कि भाई वो कैसा था, वो साइंटिस्ट आदमी है, तो कहता है कि भाई साइंस यहाँ पर क्या सेंस निकल के आ रहा है कि साइंस बिना धर्म के क्या हो सकती है, 50% तो चल सकती है, लेकिन यहाँ पर इस सेंस में क्या, लेकिन धर्म बिना विज्ञान के एक कदम भी नहीं चल सकता है। यानी कि उसका जो एंगल है वो साइंस वाला एंगल है, बात समझ गई? इसलिए उस एंगल से ये देखें तो ये सेंटेंस जो है 100% करेक्ट है अल्बर्ट आइंस्टीन की दृष्टि से, इसीलिए मैं उनका नाम लिया, अदरवाइज नाम लेने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आप किसी स्पिरिचुअल पर्सनालिटी के एंगल से देखिए, एक धार्मिक व्यक्ति है, ठीक है ना, या जो धर्म को बहुत ओशो के दृष्टि से देख लीजिए, सदगुरु की दृष्टि से देख लीजिए, तब वो क्या कहेगा, इसका उल्टा भी कर सकता है कि धर्म के बिना विज्ञान आनर्थ है, ठीक है ना, और विज्ञान के बिना धर्म है, ठीक ना, कर सकता है। तो यहां पर अब किसकी वरीयता हो जाएगी, स्पिरिचुअलिटी की, धर्म की। क्योंकि अगर हम कह दें कि भाई धर्म के बिना विज्ञान क्या है, आनर है, ठीक ना, इसका मतलब क्या हुआ जरा समझिए, अब थोड़ा सा खोलता हूं। धर्म के बिना विज्ञान क्या है, अंधा है। जैसे मान लीजिए हमने एटम बम बना दिया और हमको धर्म नहीं सिखाया गया, तो जहां हमने फोड़ा क्या होगा, पूरी सृष्टि का एक बम से पूरी कहानी क्या हो जाएगी, खत्म। तो उसने आन्हर का मतलब क्या, जहां अंधकार हो, कोई रास्ता नहीं दिखाई देता हो, ब्लैक होल हो, अविवेक हो, जहां पर कोई मतलब लॉजिकल थिंकिंग नहीं हो, यही तो हुआ ना अंधकार का मतलब। यहाँ आन्हर का मतलब ये नहीं कि उसकी आंख फूटी है, आन्हर का मतलब जहां पर लॉजिक नहीं है, जहां पर कोई विवेक नहीं है, जहां पर कोई आ, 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 क्या कह सकते हैं, अंधे का सेंस ये भी हो सकता है कि भाई आ, क्या अनुभवहीन हो, दिशाहीन हो। अंदर का मतलब क्या, जिसके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है, जिसके पास कोई उसका पाथ क्या होगा, उसका डेस्टिनी डेस्टिनी क्या होगी उसको पता ही नहीं है, वो भी अंधा है। अंधा का मतलब ये नहीं कि उसकी आंख फूटी हुई है, अंधा का मतलब है जिसके पास विवेक नहीं, बुद्धि नहीं। अंधा का मतलब जिसके पास अनुभव नहीं है। अंधा का मतलब ये भी है कि जिसके पास कोई लक्ष्य नहीं है, जिसके पास कोई रास्ता नहीं कि किधर हमको जाना है। अंधा का मतलब ये भी है कि जो अंधविश्वास रखता हो, जिसके पास तर्क नहीं हो, जिसके पास जो है वास्तविकता नहीं जानता हो चीज़ों की, वो भी क्या है। अगर किसी घटना की वास्तविकता आप नहीं जानते हैं तो आप क्या हैं, अंधे हैं। तो अगर हम यहाँ पर सिर्फ एक एग्जाम्पल बता रहे हैं कि अगर इसको हम यहाँ पर हम दूसरी लाइन लगा लिख दें कि धर्म के बिना विज्ञान आनर्च है। तो अगर विज्ञान हंड्रेड परसेंट यहाँ आ गया, लेकिन धर्म को हमने हटा दिया, तो विज्ञान बहुत बड़ा क्या कर सकता है, फायदा भी करेगा। अगर विज्ञान के साथ धर्म है तो एटॉमिक एनर्जी होगा, और विज्ञान से धर्म को निकाल दीजिए तो एटम बम हो जाएगा और खत्म कर देगा सब कुछ। ये भी तो है, इस एंगल से भी देख लीजिए, ठीक है। और दूसरी चीज, इसी को हम उल्टा कर रहे हैं, ठीक ना। आपको मैं सोचने का, देखिए मेरा काम है आपको सोचने का तरीका देना, रेदर देन कि हम आके लिखवा दें, उससे कुछ नहीं फर्क पड़ना। और प्रशासन जब चलेगा, आप अधिकारी बन जाएंगे, और कहीं मान लीजिए कोई दंगा हो गया, कोई विवाद हो गया, तब क्या आप क्या कहेंगे, नोट्स पहले खोलते हैं कि इस दंगे को रोकने के लिए हमें क्या पढ़ाया गया था, दो दिन नोट्स पढ़ें, फिर विचार करें, फिर जाके दंगा रोकेंगे, ठीक है ना। ऐसा नहीं होगा ना, तो आपको एट ए टाइम डिसीजन लेने होंगे। तो ये तभी हो सकता है जब आपकी सोचने की, समझने की क्षमता क्या हो, बढ़े। आप नई चीज देखिए, हम आपको कब पढ़ा पाएंगे, जब हम भी आके क्या बताते हैं कि भैया दोनों पूरक हैं, पढ़ लो। तो आपके विचार और मेरे विचार में अंतर क्या है, तब आप भी उठा के चल देते झोला, चलो चलते हैं। तो हमेशा आप शासन तभी कर पाइएगा जब आपकी योग्यता जो शासित होने वाले लोग हैं उससे क्या होगी, ज्यादा होगी, ठीक ना। हमेशा ये प्रशासन का नियम समझ लीजिए। तो विज्ञान के बिना धर्म लंगड़ा है, ठीक है ना। विज्ञान के बिना धर्म लंगड़ा है, ऐसे लिख देते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, यानी कि अगर विज्ञान नहीं भी रहेगा तो धर्म 50% काम करेगा। धर्म लोगों को थोड़ा हो सकता है कि कुछ धार्मिक चीजें भी कई बार आदमी के जीवन में बहुत अच्छा कंट्रीब्यूट करती हैं, और कई बार धार्मिक चीजें आदमी के जीवन में अंधविश्वास, सती प्रथा, पर्दा प्रथा, दहेज प्रथा और इस तरह की सामाजिक कुरीतियों को भी क्या करती हैं, जन्म देती हैं। तो कई बार अगर धर्म आपको अच्छाई की तरफ ले जा रहा है, नैतिकता की तरफ ले जा रहा है, जियो और जीने दो की बात कर रहा है, तो वो धर्म क्या करेगा आपको, 50% सही है, लेकिन वही धर्म कहे, ठीक है ना, सती प्रथा की बात करने लगे, तो वो धर्म क्या हो जाएगा, लंगड़ा है, हो जाएगा ना। तो हा? नहीं, धर्म पूरी तरह अंधा नहीं है ना। यहाँ पर हम अगर उल्टा करते रहे तो विज्ञान के बिना धर्म, ठीक है ना। लंगड़ा अगर है, इसका मतलब क्या कि विज्ञान में कुछ चीजें अच्छी हैं और कुछ चीजें, सॉरी, धर्म में कुछ चीजें अच्छी हैं और कुछ चीजें बुरी हैं।
ये हो सकता है ना सर, मनुष्य का मतलब कि धर्म से ही देवता बन सकता है।
हाँ हाँ एकदम बन सकता है, अभी उसकी चर्चा हम करेंगे।
इसलिए इसको आप लगता है कि विज्ञान के बिना धर्म बन रहा है, तो विज्ञान के बिना धर्म धीरे धीरे विकसित होगा, मतलब समाज धीरे धीरे विकसित होगा, क्योंकि इंस्पायर रहेगा तो टाइम लगेगा।
ऐसा है, ठीक ना, ओरिजिन और एंड दोनों बता देता हूँ, एक लाइन समझ लीजिए, ठीक है ना। जो आप लोग दोनों को मिला रहे हैं ना, उसको मैं अभी मिला देता हूँ, ठीक है। निबंध क्या एक प्राइमरी, अभी जन सर की क्लास होगी तो आप उसमें समझिएगा कि निबंध जिस विषय से शुरू होगा वहीं से खत्म होगा, उसी पॉइंट पे खत्म होगा, ठीक है ना। तो जैसे हम विज्ञान, गॉड क्या करता है, गॉड का मतलब ईश्वर, तो गॉड क्या करता है? जी फॉर जनरेटर, गॉड में G for generator, O for operator और डी फॉर डिस्ट्रॉयर, ठीक है। हिंदी में हम लोग के यहाँ मान्यता है तीन ही देवता मूल रूप से, ब्रह्मा विष्णु महेश। तो ब्रह्मा जी ने जन्म दिया, जनरेटर, विष्णु जी ऑपरेटर सृष्टि के संचालक, और महेश विनाशक, ठीक है। अब जरा साइंस की बात कर लो। साइंस ही तो कोई चीज बनाती है भाई, कोई चीज बनी है, चाहे वो पंखा बना चाहे कुछ भी बना। तो जितनी चीजें आज आप अपने जीवन में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लेकर जो कुछ यूज कर रहे हैं उसमें किसे किसे क्या लॉजिक है? साइंस बनी किससे है? साइंस से। चल किससे रही है और खत्म कैसे होगी? साइंस से खत्म होगी। तो क्या साइंस गॉड नहीं है? है कि नहीं है? और दोनों को मिला दे तो कैसे हम बता दें गॉड है? ठीक है ना। साइंस, यहाँ साइंस समझ में आ गया ना, तो साइंस भी तो वही काम करे जो गॉड काम कर रहा है। इसलिए दोनों का अगर अल्टीमेट हम मिला दें तो आज आपके सामने एक बहुत बड़ी रिसर्च हो रही है हिग्स बोसान की, सुना है? उसको क्या बोलते हैं? God particles. गॉड क्यों? गॉड कहां से आ गया? वही ईश्वर, और पार्टिकल्स साइंस। कहानी खत्म। जहां से शुरू हुए थे वहीं पर पहुंच गए। आज जो आप, आपके समाज में, आपके देश में या वैश्विक स्तर पर जो साइंस का सबसे बड़ा रिसर्च हो रहा है वो क्या है? गॉड पार्टिकल पे हो रहा है ना। तो गॉड पार्टिकल, उसको गॉड पार्टिकल कह रहे हैं, तो उसमें साइंस भी है और धर्म भी है। आप समझा के? ठीक है ना। तो शुरुआत वहीं से हुई और खत्म भी कहानी वहीं पर आकर हो रही है, ओके ना। तो एक बात समझ लीजिए, लेकिन हमको तो क्या हम कर सकते हैं इस निबंध में? एक बार ऐसे लिखें और एक बार ऐसे लिखें।
दोनों एंगल से लिख सकते हैं कि नहीं? अगर हम इसको, क्यों भाई यहाँ पर ये तो नहीं कह रहा ना कि आइंस्टीन की दृष्टि से क्या होगा और धीरेन्द्र शास्त्री की दृष्टि से क्या होगा, ठीक है। और यहाँ पर तो उसने टॉपिक दिया, इस पर आपसे क्या पूछा कि आप इस पर जो लिखना चाहते हैं लिख लीजिए। उसने कोई ये तो नहीं कहा ना किसी डायरेक्शन में लिखना है, आप उल्टा भी लिख लीजिए, आप उसका समर्थन भी कर सकते हैं, उसको अपोज भी कर सकते हैं, या फिर एक मीडियम पाथ भी लेके चल सकते हैं, ठीक है। कि हमेशा ऐसा ही होगा ऐसा नहीं है, इसका ऐसे भी तो हो सकता है। क्यों भाई, कुछ बात क्लियर हुई? नहीं समझ में आ रही है? अभी हम लाइन समझा रहे हैं, सिर्फ लाइन, ठीक है। तो पिक्चर कुछ क्लियर हुई यहाँ पर कि धर्म के बिना विज्ञान नांगर छे, मतलब ये कि अगर इस लाइन का हम सेंस निकालें तो विज्ञान बिना धर्म के 50% काम करेगा, उसकी पूरी एफिशिएंसी नहीं रहेगी। हाँ, उसके साथ अगर धर्म मिल जाए तो उसकी एफिशिएंसी क्या हो जाएगी, 100% हो जाएगी। और यहाँ पर विज्ञान के बिना धर्म आनर्च है, इसका मतलब क्या कि अगर धर्म में विज्ञान नहीं है तो वो पूरी तरह से वो धार्मिक अंधविश्वास है, या ब्लाइंड फेथ जिसको आप बोलते हैं, या फिर वो पूरी तरह से मानव जीवन के लिए क्या है, डार्क एज हो जाएगा, अंधकार युग हो जाएगा। एक मैं शब्द कहने जा रहा हूं, उस पर बहुत विवाद हो सकता है, फिर भी आपके लिए मैं कह देता हूं, ठीक है ना, कह देता हूं, विवाद है, 100% उसको सही या गलत नहीं माना जा सकता है। कोई आप लोगों में से हिस्ट्री का स्टूडेंट है, इतिहास का, थोड़ा बहुत? यूरोपियन मिडिवल एज को हम क्या बोलते हैं? यूरोप के मध्यकालीन इतिहास को हम क्या बोलते हैं, किस नाम से जानते हैं? यूरोप का मध्यकालीन इतिहास को पुनर्जागरण के पहले के पीरियड को क्या कहते हैं? बस आ जाएगी कहानी। रेनेसा के पहले का जो पीरियड है, मध्यकालीन यूरोप में पुनर्जागरण के पहले का जो पीरियड है, रेनेसा के पहले का जो पीरियड है, उसको क्या बोलते हैं? हाँ, क्या बोलते हैं? डार्क एज कहते हैं ना, अंधकार युग था। कितना कहना सही है गलत है ये मैं नहीं कह रहा हूं, लेकिन अगर कोई कह रहा है कि इट वाज डार्क एज, इसका मतलब क्या था कि धर्म वहां 100% था और साइंस नहीं थी। और यूरोप में उस समय पूरे यूरोप में आप पढ़ेंगे तो किसका वर्चस्व था? जनरली धर्म का प्रभाव था, ठीक है ना। और उसी धर्म के पूरे प्रभाव में आकर के जनरली साइंस, ऐसा नहीं कि साइंस नहीं थी, साइंस थी, लेकिन साइंस का बहुत अधिक डेवलपमेंट यूज नहीं हो रहा था, क्योंकि रिलीजियस डोमिनेंस बहुत ज़्यादा था। और उसी रिलीजियस डोमिनेंस को किसने तोड़ा? रिनेंसा ने, पुनर्जागरण ने तोड़ दिया। तो वहां पर भी क्या था, हम क्या कह रहे हैं कि वहां विज्ञान के बिना धर्म क्या था? डार्क था, कह रहे हैं ना। अब कितना वो सही है नहीं है, ये तर्क का विषय हो सकता है कि आप उसको न मानिए कि वो डार्क एज था या नहीं था, लेकिन एक सामान्य रूप से अगर आपने इतिहास वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ा होगा तो आप ये जनरली कहा जाता है कि वो क्या था, डार्क एज था, अंधकार युग था। तो डार्क इस, इसलिए नहीं कि वहां लाइट नहीं आती थी, ठीक ना, इसलिए कहते थे कि वहां पर कोई साइंटिफिक अप्रोच से काम नहीं हुआ, ठीक है। और ज्योग्राफी के आप स्टूडेंट हो तो कौन सा वो था आपका प्ले, वो कहते हैं ये आ, अरे नहीं नहीं नहीं, अगर ज्योग्राफी से भी आप हैं तो आ, ए, ये देखो टर्म में दिमाग से निकल रहा है, अरे यूरोप एशिया है ना, उसको क्या बोलते हैं? अरे यूरेशिया,
वो अलग होता है।
हाँ महादेश, सॉरी, हाँ सॉरी महादेश। तो किस महादेश को अंधकार के नाम से, आ, हाँ? अफ्रीका को, तो उसको अंधकार क्यों कहते हैं? वो भी तो अनर्थ है।
वहाँ पे साइंस ज़्यादा डेवलप नहीं है।
हाँ?
नहीं, वहाँ पे साइंस डेवलप ज़्यादा नहीं है।
मत ठीक नहीं, कभी कहा गया ना, आज नहीं कह सकते, लेकिन कभी उसको क्या कहा गया? अंध कहा गया ना अंधकार, मतलब यहां पर कि जहां हंड्रेड परसेंट, ठीक है ना, कुछ भी नहीं था। तो आनर का मतलब कुछ भी नहीं, ठीक है। तो इस एंगल, अगर इस एंगल से भी देखें, उसको अंधा कहने का मतलब कि हंड्रेड परसेंट कुछ नहीं एक तरह से है। और अगर हम किसी चीज को हैंडीकैप्ड कह रहे हैं, विकलांग कह रहे हैं, तो मतलब कुछ तो फिफ्टी फिफ्टी वाला मैटर है। तो एंगल समझ में आ रहा है, ठीक है ना। तो इस एंगल से, दोनों एंगल से डिस्कस करेंगे, इधर से इधर भी चलेंगे और रिवर्स भी चलेंगे,
पहले वाले जो बता रहे उसमें तो ज़्यादा साइंस को और यहाँ पे धर्म को ज़्यादा वो बढ़ावा दे रहे हैं।
ऑब्वियसली, हाँ ऑब्वियसली, ठीक है ना। अब ये चूंकि ये आइंस्टीन का स्टेटमेंट था, आइंस्टीन ऑब्वियसली भाई आइंस्टीन का पूरा मानना था कि हंड्रेड परसेंट साइंस अच्छी है, ठीक है ना। लेकिन जब वो रविन्द्रनाथ टैगोर से मिले, टैगोर ने जब समझा दिया फिलॉसफी जीवन की कि आप आउटर आउटर वर्ल्ड देख रहे हो, इनर वर्ल्ड नहीं देख रहे हो। इनर वर्ल्ड के बिना आउटर वर्ल्ड बेकार है। जब उनको ये फिलॉसफी आई, इनर वर्ल्ड का मतलब अपने अंदर जो सूक्ष्म जगत है, जिसको हम धर्म नाम देते हैं, जो भी नाम देते हैं, इसको देखे बिना सिर्फ बाहर की दुनिया से हम साइंस को नहीं समझ सकते हैं। तो वो बात आइंस्टीन को समझ में आई, इसलिए आइंस्टीन ने अपना स्टेटमेंट तो दिया, लेकिन उसमें वरीयता किसको दे डाली? विज्ञान को दे डाली, ठीक है ना। और युग भी विज्ञान का है, तो इस एंगल से भी विज्ञान का प्रेफरेंस ज़्यादा होगा, ठीक है। लेकिन अगर हम दूसरे एंगल से भी डिस्कस करना चाहें तो इसको डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये दोनों डायमेंशन पे ये निबंध चल सकता है कि एक बार हम इधर से इधर चले जाएं और दूसरी बार इधर से इधर चले आए।
दूसरे डायरेक्ट आप करें सकते नहीं तो सीमा होगा, सीमा के बाहर तो हम जा नहीं सकते हैं।
एकदम नहीं जा सकते।
लेकिन बच्चे तो सीमा के बाहर जा भी सकते हैं पहले वाले।
हाँ, एकदम जा सकते हैं। क्यों नहीं जा सकते? क्योंकि अगर हम हम जो भी हैं, हमें यहाँ पर दिखाना है कि मेरी अप्रोच साइंटिफिक हो गई, हमारी अप्रोच धार्मिक नहीं होगी। तो इस वाले एंगल को भी हम खोल दें कि हम हमको ये अगले को पता रहे कि नहीं, बच्चा इस एंगल से भी चीज़ों को क्या कर सकता है, सोच सकता है। ये एंगल भी है सोचने के लिए, लेकिन इस एंगल पे ही हम काम करेंगे। हमारा पूरा प्रशासन किस पे चलेगा? साइंस पे चलेगा। इसलिए ये एंगल हमारे लिए क्या है, ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा। तो इसको सिक्सटी सेवेंटी परसेंट लिखिए और इसको जो है थर्टी फोर्टी परसेंट पर निपटा दीजिए, ठीक है ना। तो आप एग्जामिनर को लगा कि बच्चा जो है उसके सोचने समझने का जो दायरा वो क्या है, बड़ा है, वो अलग अलग एंगल से भी चीज़ों को सोच सकता है, ठीक है ना। बात समझ आ गई? चलिए अब हाँ, इसमें एडमिनिस्ट्रेटिव एंगल तब पता चलेगा जब आप इसको डिफाइन करोगे, ठीक है ना। हाँ, मतलब अभी तो मैं अर्थ समझा रहा हूँ, मीनिंग सिर्फ आप कैश करिए। एडमिनिस्ट्रेटिव एंगल क्या है ये, इसको जब तक रिलीजन डिफाइन नहीं होगा तब तक एडमिनिस्ट्रेशन नहीं आएगा, ठीक है ना
रिलीजन थोड़ा सा डिफाइन करने का मतलब ये हो जाएगा कि जो समाज के निचले तबके के लोग हैं वो अभी भी ज़्यादा धर्म के ऊपर ज़्यादा जोर देते हैं।
ना, ठीक है ना। चलिए अब तो हम लोगों को कितने शब्द डिफाइन करने हैं? रिलीजन, साइंस, इसको डिफाइन कर ही दिया, इसको भी करूंगा, ठीक है ना। और ये आनर, चार शब्द, ठीक है ना। तो पहले शुरू करते हैं धर्म, ठीक है ना।
हाँ, और धर्म को लिखना नहीं, वहां पर नहीं लिखना है, यहाँ पर मैं समझा रहा हूं कि जब तक धर्म की रियल मीनिंग आप नहीं समझेंगे तब तक आप सही में इसका आंसर नहीं लिख पाएंगे। तो ये आपको समझाने के लिए वहां निबंध में धर्म को डिफाइन भी करना होगा तो मुश्किल से 20-50 शब्द में डिफाइन कर लीजिए, उससे ज़्यादा उसकी सीमा को क्रॉस नहीं करना है, ठीक है ना। अभी उसकी फ्रेमिंग करेंगे, आंसर कैसे लिखना है या कैसे निबंध लिखना है, लेकिन पहले चीज़ों को समझिए। तो ये पेज, ठीक है ना, कहाँ गया इसका इरेजर, एक मिनट, इसका स्क्रीन नहीं आ रही है, नहीं यार, चलिए अगला पेज अपने आप आ जाए। हाँ आ गया, एक मिनट, ठीक। धर्म, धर्मा इंग्लिश में क्या बोलेंगे? Dharma. Dharma is not equal to religion. Religion जिसको हम कहते हैं, ठीक है ना, वो धर्म नहीं है, और जिसको हम धर्म कहते हैं वो रिलीजन नहीं है। तो यहाँ पर रिलीजन और धर्म को जनरली अगर रियली आप इस essay को लिखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, तो धर्म और रिलीजन के बीच में आपको डिफरेंस करना होगा, ठीक है ना। तो पहले, हाँ कोई कुछ कह रहा है ऑनलाइन? तो पहले हम लोग देखते हैं धर्मा, ठीक है ना, धर्म क्या है, धर्म की डेफिनेशन क्या है। तो धर्म की अगर ओरिजिन देखें तो संस्कृत, ऑब्वियसली ये धर्म शब्द जो है कहाँ से आएगा? संस्कृत लैंग्वेज से आया है, संस्कृत भाषा से आया है। और ध्री धातु, ध्री धातु सुना होगा ना, धातु, ठीक है ना। और इसका सेंस होता है टू बियर या धारण करना, पहनना, धारण करना, या कहा जाता है धारयति धर्मणः, संस्कृत की बात करें तो क्या कहा गया? धारयति धर्मगः, ठीक ना। इंग्लिश में भी अगर लिखना हो, ठीक है ना, तो क्या लिख सकते हैं? धारयति, धारयति धर्मगः, ठीक ना। यानी कि जो धारण करने योग्य है वही क्या है? धर्म है। यानी कि जो धारण किया जाए वो क्या है? धर्म है। जैसे मैंने अभी क्या धारण किया? गुरु की भूमिका, तो गुरु की भूमिका मेरा क्या है? धर्म है। आपने क्या धारण किया? छात्र क्या धर्म, तो आपका भी एक धर्म होगा, ठीक है ना। तो आप जब भी जिस अवस्था में रहेंगे, हर परिस्थिति में आपका स्वयं के प्रति और अपने समाज के प्रति क्या होगा? कुछ धर्म होगा, ठीक है ना। तो धर्म का जो संबंध है ना, वो किससे हो गया? कर्तव्य और उत्तरदायित्व से। तो हमारे यहाँ जो धर्म है, it is related with the duties and responsibilities, duties and responsibilities, कर्तव्य और उत्तरदायित्व से है। किससे? कर्तव्य और उत्तरदायित्व, ठीक ना। हमारी स्वयं के प्रति और अपने समाज के प्रति क्या है? ड्यूटीज और रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, और वही हमारा धर्म है, ठीक ना। जैसे माँ का धर्म, तो माँ का धर्म थोड़ा कि बेटे की आरती उतारे लेके, नहीं, बच्चे का अच्छे से क्या हो जाए, पालन पोषण हो जाए, उसकी केयर करें। पिता का धर्म है, गुरु का धर्म है, छात्र का धर्म है। तो यहाँ धर्म का मतलब क्या हुआ? ड्यूटीज एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज, ठीक है ना। तो अगर इस ओरिजिन, इसका जो आ, एक तरह से कह सकते हैं कि जो शब्द है, ठीक ना, इस शब्द की एटमॉलॉजिकल अगर मीनिंग देखें तो इसका मतलब क्या हुआ? हमारे यहाँ धर्म का मतलब क्या हुआ? एटमॉलॉजिकल मीनिंग मतलब शाब्दिक अर्थ, ठीक है ना। तो शाब्दिक अर्थ क्या हुआ कि जिस चीज को धारण किया जाए या जो चीज हम करते हैं वही हमारा क्या है? धर्म है। चोर का धर्म चोरी करना, ठीक है ना। तो धर्म को इस सेंस में हम समझ सकते हैं। It means dharma is not related with that world, it is related with the day to day life. ये उस संसार से संबंधित नहीं है, ईश्वर से संबंधित नहीं, कोई अलौकिक, it is not related with the supernatural power. ये किसी अलौकिक शक्ति से संबंधित धर्म नहीं है, बल्कि हम अपने जीवन में, इस सांसारिक जीवन में कैसे हम अच्छे से रह सकते हैं, वही हमारा क्या है? धर्म है। और अगर आप पढ़े होंगे चार पुरुषार्थ, तो उसमें क्या क्या है? धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, है ना। तो धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, इन सभी में पहले क्या आया? धर्म। क्योंकि अगर धर्म नहीं सिखाएँगे, धर्म का मतलब क्या? ड्यूटीज और रिस्पॉन्सिबिलिटीज। ये अर्थ, अर्थ का मतलब पैसा मोटा मोटी, और काम का मतलब समझ सकते हैं। तो इन दोनों में आप, आप इतना, इतना इन्वॉल्व हो जाएँगे अर्थ और काम में कि आप हमेशा क्या करेंगे? अनैतिक काम करेंगे, गलत काम करेंगे। गलत पैसा कमाने के चक्कर में हो सकता है आप किसी का मर्डर करने लगी है, अगर आपको धर्म का ज्ञान नहीं दिया गया तो। या काम के उसमें हो सकता है कि ग-, आप ऐसे लोगों के साथ भी गलत काम करें जो आपके क्लोज रिलेशन में हो, ठीक है ना। तो काम मतलब जो बायो नीड है शरीर की, शारीरिक आवश्यकता है, जैविक आवश्यकता है। तो अगर आप धर्म की जानकारी नहीं है तो ये दोनों में इतना इन्वॉल्व हो जाएँगे कि आप समाज के लिए क्या हो जाएँगे? हानिकारक हो जाएँगे। इसलिए पहले क्या सिखाया गया? धर्म। और धर्म अगर सिखा करके अर्थ और काम पे लगाया जाए तो आपको मोक्ष प्राप्त हो जाएगा, ठीक है ना। इसीलिए यहाँ पर भी पहले प्राथमिकता किसकी दी गई? धर्म की दी गई। तो हमारे यहाँ धर्म, कर्तव्य और उत्तरदायित्व की व्यवस्था है। और इसी को अगर और थोड़ा सा इलाबोरेट करें तो आप अगर मनुस्मृति पढ़िएगा, हालाँकि बहुत विवादास्पद कई बार आज तो हो गया बहुत सारी चीज़ें, लेकिन उसकी अच्छी बातों को लेने में कोई बुराई नहीं है। तो मनुस्मृति में कहा गया, धृति क्षमा दमो अस्तेयम, धृति क्षमा दमो अस्तेयम शौच मिंद्रिय निग्रह धीर विद्या सत्यम क्रोधो दशकम धर्मम लक्षणम। ठीक है, आपको नहीं समझ में आएगा, ऊपर चला जाएगा, लेकिन इस श्लोक का सेंस यही है कि धर्म के दस लक्षण हैं। धर्म के दशकम धर्मम लक्षणम। तो धर्म के दस लक्षण है क्या? कि हम इकट्ठा ना करें, ठीक है ना, किसी चीज को इकट्ठा ना, इकट्ठा करने से क्या होता है कि अगर हमने उसको इकट्ठा कर लिया तो हमने किसी को उस चीज को पाने से क्या किया, वंचित कर दिया, ठीक है ना। चोरी नहीं करना, दान देना, उपकार करना लोगों के ऊपर, अगर मोटा मोटी सेंस समझाएँ तो ये, ठीक है ना। तो अगर इन सारी चीजों की बात करें, दूसरे को दान देना, इकट्ठा नहीं करना, चोरी नहीं करना, क्षमा करना, धृति क्षमा, क्षमा करना, तो ये सब क्या है? मानव जीवन के अंग हैं कि हमें ये काम करना चाहिए। तो इस एंगल से भी देखें तो धर्म का संबंध किससे है? डे टू डे लाइफ से है, ठीक है ना। तो हमारे यहाँ धर्म का संबंध जो है दिस वर्ल्ड से, इस सांसारिक जीवन से है, और इस संसार में हमें एक दूसरे के साथ कैसे रहना चाहिए वह धर्म है। यानी कि धर्म का संबंध हमारे लिए क्या हो सकता है? मोरालिटी से भी हो सकता है, एथिक्स से भी हो सकता है, नैतिकता से भी हो सकता है। इसीलिए अब आपके सिविल सर्विसेज के सिलेबस में क्या लाया गया?
नीतिक्स, इथिक्स का पेपर लाया गया कि थोड़ा भैया ये धर्म भी जान लो, नहीं तो बहुत साइंस पढ़ लिए, प्रोटोजोआ वर्ग और फलाने वर्ग, लेकिन बिना साइंस के वो अधिकारी करप्ट होते जा रहे थे। इसलिए उन अधिकारियों को मार्ग पर लाने के लिए क्या लाया गया कि भाई पढ़ाए तो कम से कम सही इथिक्स। तो इथिक्स भी क्या है? एक धर्म का हिस्सा है। मोरलिटी भी क्या है? एक धर्म का हिस्सा है। हमारी परंपराएं, रीति रिवाज भी क्या है? धर्म का हिस्सा है, ठीक है ना। तो इस सेंस में धर्म आएगा। धर्म का मतलब नहीं, ठीक है ना, हे प्रभु वरदान हमको दीजिए, मैं जीता रहूं, आप सबको मार दीजिए, फूल माला और तुलसी सब आप ले लीजिए, और जितने हो पाँच पाँच सौ के नोट हमें दे दीजिए, वो वाला धर्म नहीं, ठीक ना। हाँ, दो हजार वाला नहीं कहा क्योंकि बंद होने जा रहा है, ठीक। तो धर्म समझ में आया। तो धर्म का बेसिक सेंस है हमारा अपने प्रति और समाज के प्रति जो ड्यूटीज और रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, ठीक है। अब रिलीजन की जरा बात कर लेते हैं। तो वेस्टर्न कल्चर में जो सब डिवेलप हुआ वो क्या हुआ? रिलीजन। रिलीजन का जो सेंस है, रिलीजन की अगर ओरिजिन आप देखेंगे, उसका इमरजेंस या उसकी एटमॉलॉजिकल मीनिंग देखेंगे, तो रिलीजन जो शब्द है ना, ये आया है रेलिगेयर शब्द से। किससे? क्या हुआ? सॉरी, रेलिगेयर। इसका इमरजेंस किससे हुआ? रेलिगेयर से। रेलिगेयर का ही वो चेंज होते हुए इसका जो शब्द बना वो क्या बना? रिलीजन बना। और रेलिगेयर जो शब्द है ना, इसका अर्थ होता है बॉन्ड या जोड़ना, जो इंडिविजुअल को, इंडिविजुअल यानी कि व्यक्ति को क्या करे, गॉड से जोड़ दे। इसका सेंस निकल क्या निकल के आता है, जो ऐसा कोई बॉन्ड या रास्ता या तरीका या मेथड जो व्यक्ति को किससे जोड़ता हो, ईश्वर से। ईश्वर का है मतलब सुपरनेचुरल पावर से है, सुप्रीम पावर से, अल्टीमेट पावर से है, ठीक है ना। तो वेस्टर्न कल्चर में रिलीजन का सेंस किससे है? दैट वर्ल्ड से है। वो कहाँ है मैं नहीं जानता। और हमारे यहाँ दिस वर्ल्ड से है, ठीक ना। इसलिए रिलीजन और धर्म एक दूसरे के मतलब एक दूसरे की मीनिंग नहीं देते हैं, ठीक ना। हम इसीलिए जो अच्छे आपको फिलोसफर मिलेंगे वो धर्मा को रिलीजन नहीं बोलेंगे, धर्मा को धर्मा ही बोलते हैं, वो रिलीजन नहीं बोलते हैं। अगर आप किसी अच्छे स्पोक पर्सन को सुनिएगा तो वो इंग्लिश भी बोलेगा तो उसमें धर्मा शब्द इस्तेमाल करेगा रेदर देन रिलीजन।
तो रिलीजन यहाँ पर क्या है? रिलीजन का संबंध जो है एक तरह से सुपर नेचुरल पावर से है। तो हमको सुपर नेचुरल पावर की बात करनी ही नहीं करनी है, हमको किसकी बात करनी है? धर्मा की, मतलब दिस वर्ल्ड की बात करनी कि ये संसार कैसे स्मूथली चले, जिसमें नॉन वायलेंस हो, इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन हो, ठीक है ना, अहिंसा हो, पर्यावरण संरक्षण हो, को एग्जिस्टेंस हो, सह अस्तित्व हो, ठीक है ना, सहयोग हो, कोऑपरेशन हो, एक दूसरे का सम्मान हो, ठीक है। तो इस तरह की बातें करनी है। और इस तरह की बात के लिए जियो और जीने दो, सुना है कभी शब्द? तो जियो और जीने दो क्या, ये चार शब्द नहीं है, ये जियो और जीने दो भी एक धर्म है। कैसे? देखो आप, जियो खुद जियो, दूसरे को भी जीने दो, तो ये क्या है? धर्म, मतलब अहिंसा है कि नहीं है? ठीक है। दूसरे को जीने दो का मतलब जानवर को जीने दो, जानवर पर दया करने की बात हुई कि नहीं हुई? दूसरे को जीने दो का मतलब पर्यावरण को भी सुरक्षित रखो। जीने दो का मतलब ये नहीं कि आदमी को जीने दो, पेड़ पौधों को भी क्या करो, जीने दो, उनको मत काटो। तो पर्यावरण संरक्षण भी इसमें शामिल है कि नहीं है? ठीक है ना। और अगर हम आदमी को, जानवर को, पर्यावरण को, तीनों को मिला करके सुरक्षित करना है तो इसी को क्या बोलते हैं? इकोलॉजिकल सिस्टम, पारिस्थितिकी तंत्र। बताइए वो इस आज से कितना साल पहले, लगभग 2600 साल पहले एक व्यक्ति ने इतने छोटे से शब्द में पूरा हमारा जो इकोलॉजिकल सिस्टम उसको क्या कर दिया, डिफाइन कर दिया। तो वो, वो क्या है? वो धर्म है। यहाँ धर्म का मतलब कि जहाँ हम भी सुरक्षित हो, हमारा पादप जगत, प्लांट जो हमारा किंगडम है वो भी सुरक्षित रहे, एनिमल किंगडम है वो भी सुरक्षित रहे, और हमारा एक दूसरे के साथ इकोसिस्टम जो है वो भी क्या रहे, सुरक्षित रहे। तो ये हमारा धर्म है, इस धर्म में आएंगे हम। तो यहाँ पर जब धर्म की बात होगी तो धर्म में किसकी बात होगी? अगर हम इसको समराइज कर दें तो आज के संदर्भ में ये तो समझाने के लिए बात हो गई। तो यहाँ पर जब भी हम धर्म की बात करेंगे तो कर्तव्यों की बात होगी, उत्तरदायित्वों की बात होगी, मोरलिटी की होगी, एथिक्स की होगी, पब्लिक वेलफेयर की होगी। यहाँ धर्म का मतलब पब्लिक वेलफेयर की बात होगी, पीस की बात होगी, नॉन वायलेंस की बात होगी, शांति की बात होगी, अहिंसा की बात होगी, पर्यावरण संरक्षण की बात होगी, ठीक है ना। और ये सभी काम करने की जिम्मेदारी किसकी? एडमिनिस्ट्रेशन की। अब आया एडमिनिस्ट्रेटिव एंगल। क्या आप सुना नहीं सही था? नहीं, मैं टफ नहीं है डियर, मैं ये आपको सिर्फ टफ नहीं मैं बता रहा हूँ, या, या मेरा ये पर्पज नहीं कि आप टफ करिए, लेकिन अगर आपने ये एंगल समझ लिया तो आपको, आप इसको कहीं भी यूज कर सकते हो और कोई चीज़ टफ नहीं होती है। हम आपको कहें उर्दू का अल्फ़ाबेट लिखो, अल्फ़ाबेट तो हर आदमी को आना चाहिए, तो आने और नहीं आने के ऊपर है। अगर आता है तो हर चीज़ आसान है और नहीं आता है तो सिंपल सी चीज़ भी टफ है, ठीक ना। तो निबंध जो, हाँ बोलो आप। नहीं, यहाँ पर आपने पूछा ना सर प्रशासनिक एडमिनिस्ट्रेटिव व्यू, तो अब यहाँ धर्म का मतलब एक प्रशासनिक अधिकारी का धर्म क्या है? पब्लिक वेलफेयर। तो हमारा धर्म पब्लिक वेलफेयर का होगा, डेवलपमेंट का होगा, पीस को मेंटेन करना होगा, वायलेंस को रोकना होगा, ठीक है ना, मोरलिटी के साथ काम करना होगा, सिंस, एम्पैथी के साथ काम करना होगा, अपनी ड्यूटीज और रिस्पॉन्सिबिलिटीज को हमें क्या करना होगा, अच्छे से निभाना होगा। ये हमारा प्रशासनिक अधिकारी का धर्म होगा। और इसको निभाते समय किसको लेकर के आएंगे? विज्ञान को। विज्ञान को लेकर के नहीं आएंगे तो फिर मामला क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। तो हमको जितने भी अपने एक प्रशासनिक अधिकारी को काम करना है उसमें किसको शामिल कर ले? विज्ञान को, ठीक है ना। तो धर्म और विज्ञान दोनों मिल जाए तो कितना परसेंट? Hundred percent efficiency, hundred percent. अब एंगल समझ में आया ब्यूरोक्रेसी का, ठीक है ना। तो ब्यूरोक्रेट साइंटिफिक, उसका जो कार्य, उसकी जो थिंकिंग होगी वो साइंटिफिक होगी, लेकिन जो परफॉर्मेंस करेगा, ठीक है ना। एक बात यहाँ और समझ लीजिए, तब आपको और पिक्चर क्लियर हो जाएगी। गवर्नमेंट और गवर्नेंस में क्या तरीका है, क्या डिफरेंस है? गवर्नमेंट एंड गवर्नेंस क्या डिफरेंस है? सरकार और शासन सुना है ना, गुड गवर्नेंस, गवर्नमेंट तो आपने रेगुलर लाइफ में सुना होगा। देखिए सरकार ऐसे समझ लीजिए, सिंपल सा, चीजों को एकदम कॉम्प्लेक्स मत बनाइए। कॉम्प्लेक्स हो रहा है क्या? जटिल तो नहीं हो रहा है ना? ठीक है। देखिए मेरा काम है आपको उस चीज़ को, देखिए आज को जो हमने आपको दिशा दे दी, आप पूरे मुखर्जी नगर में घूम आइए, कोई दिशा मिल जाए। हम, हम अकेले नहीं काम करते हैं, हमारी पूरी टीम है, हम लोग बैठते हैं, एक एक शब्द पे हम लोग चर्चा करते हैं कि अच्छा इसको ऐसे भी हो सकता है, वैसे भी हो सकता है। यहाँ कोई नहीं करेगा, वो पूरक वाला जो आप लोग समझ रहे थे ना, वो पूरक पढ़ा के आपको भेज देगा और आप लोग अनुपूरक हो जाएंगे, ठीक है। हम हैं, जैन सर हैं, नीलेश जैन सर हैं। हाँ कुछ कह रहे हैं आप विकास, कुछ कहना चाहते हैं?
कार्यपालिका न्यायपालिका के
हम्म
बड़ा शासक बोले सरकार के काम को ऊपर
हाँ देखिए, सरकार का मतलब एक्टर, सरकार का मतलब एक्टर, जो काम करे वो सरकार, और सरकार जिस तरीके से काम करे, काम करने का तरीका क्या है? शासन। अगर हमने अच्छा काम किया गुड गवर्नेंस, और बुरा काम किया तो बैड गवर्नेंस। तो हम एज अ गवर्नमेंट क्या हो, हमारे अंदर साइंस हो, लेकिन जब हम परफॉर्मेंस करें तो साइंस के साथ साथ क्या हो, धर्म भी हो। परफॉर्मेंस मतलब जो गवर्नेंस है, गवर्नेंस में किसको शामिल करिए, साइंस को। यानी कि जब हम सर्विस डिलीवरी दें, जनता की सेवा करें, तो उसमें क्या शामिल हो जाए, साइंस। इसीलिए सर्विस डिलीवरी में किसको हम ला रहे हैं, इथिक्स को, इंटीग्रिटी को। इथिक्स और इंटीग्रिटी भी किसका हिस्सा, धर्म का हिस्सा है। इंटीग्रिटी सत्यनिष्ठा, अभिरुचि, यही तो है ना सिलेबस आपका। अगर upsc का देते हैं तो, या नहीं भी देते हैं तो आपको पता होगा सत्यनिष्ठा है, अभिरुचि है, या फिर नीति शास्त्र है, नैतिकता है। तो नैतिकता की बात कर लें तो ये सब किसका हिस्सा, धर्म का हिस्सा है। तो इसीलिए सिखाया जा रहा है कि आप जो सर्विस डिलीवरी दें उसमें क्या रहे, धर्म भी रहे, तो सर्विस डिलीवरी हमारी अच्छी हो जाएगी, हंड्रेड परसेंट डिलीवरी हो जाएगी, ठीक है ना। तो इस एंगल से अब आपको धर्म को लेकर के आना है, ठीक है। तो धर्म समझ में आया? तो धर्म को कभी मत समझिएगा कि वो सुपर नेचुरल पावर से है, इबादत से है या कुछ और से है। धर्म का मतलब एक प्रशासनिक अधिकारी का, वो जिस पद पर भी है उस पद पर रहते हुए उसका समाज के प्रति क्या है, ड्यूटीज, रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, और उसको धर्म के साथ क्या करना है, परफॉर्म करना है। धर्म का मतलब इंटीग्रिटी के साथ, ऑनेस्टी के साथ, एम्पैथी के साथ। इंटीग्रिटी समझना ना, सत्यनिष्ठा के साथ, ईमानदारी के साथ, सहानुभूति, अनुभूति के साथ, समानुभूति जिसको कह सकते हैं, समानुभूति के साथ हमको अपने कर्तव्यों का क्या करना है, प्रदर्शन करना है। हमारी सोच क्या होगी, साइंटिफिक होगी, लेकिन जब हम काम करेंगे तो उसमें साइंस के साथ साथ धर्म को भी लेके आएंगे। यानी कि अगर कोई गरीब आदमी है, ठीक है ना, जैसे मान लीजिए हमारे पास दो एप्लीकेशन आए, एक आदमी देख रहे हैं उसके पास सौ रुपया होगा, उस कपड़े उपड़े से लग रहा है कि तो अच्छा कपड़ा पहना हुआ है, उसकी कोई प्रॉब्लम है कि चार दिन बाद उसको खाना नहीं मिलेगा, और एक आदमी मेरे सामने ऐसा आए जिसको तुरंत खाने की ज़रूरत है, तो वहाँ पर अगर हम साइंस से काम करेंगे तो इनजस्टिस हो जाएगा। वहाँ पर क्या करना पड़ेगा, धर्म को लाना पड़ेगा, पहले इसकी मदद करना जरूरी है। हम डॉक्टर हैं, मरीज लाइन में सौ मरीज हैं, लेकिन एक इमरजेंसी आ गई तो पहले किसको देखेंगे, डॉक्टर हैं, साइंस है हम, डॉक्टर का मतलब साइंस, लेकिन इमरजेंसी में एक मरीज आ गया तो हम बाकी लोगों को छोड़ करके पहले, तो वो क्या है, एम्पैथी है, वो हमारा धर्म है कि पहले उसको देखें हम, ठीक है ना।
तो इस एंगल से आप उसको सोचिए। तो बात समझ में आ गई? अब विज्ञान, विज्ञान का मतलब फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी नहीं, विज्ञान का मतलब सिर्फ इतना है कि जहां पर आप कॉज इफेक्ट रिलेशनशिप या कार्य कारण संबंध स्थापित कर सकते हो। विज्ञान का मतलब ये है कि जहां पर आप एनालिसिस कर सकते हो, जहां विज्ञान का मतलब ये है जहां पर आप अपने विवेक को इस्तेमाल कर सकते हो, विवेक को इस्तेमाल करने के आधार पर आप काम करिए, बिना लॉजिक के साथ आप जहां भी काम करिए, आप जहां पर तर्क के साथ काम करिए, वो सभी क्या है? विज्ञान है। तो यहाँ पर विवेक, विवेक युक्त होना, यहाँ पर विश्लेषण की अगर आपके अंदर क्षमता है, यहाँ पर आपके अंदर व्यवस्थित किसी चीज़ों को व्यवस्थित तरीके से कार्य करने की क्षमता है, तो ये सब क्या है? विज्ञान है। ठीक है ना। अब आते हैं आपके टॉपिक पर। अब चलिए, ठीक है ना। अब देखिए, धर्म के बिना विज्ञान नादर्श है, यानी कि विज्ञान का मतलब जहां हम तर्क है, विवेक है, सद्बुद्धि है, व्यवस्थित तरीके से काम कर रहे हैं, तो काम तो अच्छा हम कर रहे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। हम प्रशासनिक अधिकारी हैं तो मेरे लिए पूरे जिले की सभी आबादी क्या है? बराबर है। किसी के साथ मैं इनजस्टिस नहीं करूंगा, अन्याय नहीं करूंगा, सब सभी की सुनवाई करूंगा। लेकिन अगर उसको और अच्छा बनाना है तो उसमें क्या लाएं? धर्म। कि जो गरीब है, वंचित है, शोषित है, पिछड़े हैं, अल्पसंख्यक हैं, जिनके अधिकारों की सुनवाई नहीं हो रही है, जिनके अधिकारों का हनन हो रहा है, उनको हम क्या करेंगे? प्राथमिकता के साथ उनकी समस्याओं का निपटारा होगा, निदान होगा। ठीक है ना। तो विज्ञान रहेगा। विज्ञान लंगड़ा का मतलब क्या? विज्ञान तो काम करेगा ही करेगा। वहां पर हम लंगड़े हैं जहां पर सभी लोग समान हैं, लेकिन वहां पर धर्म लाएंगे जहां पर लोगों के बीच में क्या है? असमानता है, जो वंचित है, शोषित है, पिछड़े हैं, ऐसे लोग हैं जो निराश्रित हैं, उनके लिए हम क्या करेंगे? अपने धर्म का इस्तेमाल करके उनको भी हम समाज और देश की मुख्य धारा में जोड़ने का काम करेंगे। ये हमारी जिम्मेदारी होगी एक प्रशासनिक अधिकारी के तौर पर।
क्लियर हो गई बात? ठीक है, अब ये लाइन क्लियर हो गई। अब दूसरी बात, विज्ञान के बिना धर्म आनर्थ है। विज्ञान के बिना धर्म आनर्थ है, ठीक है। अब धर्म की बात कर लें, ठीक है ना। अब धर्म जो भी है, धर्म में हमने क्या कहा, विवेक है, तर्क है, है ना। लेकिन अगर हम तार्किक बात ना करें या कुल मिलाकर के हम विज्ञान, अगर धर्म जो है उस धर्म से विज्ञान को हटा दें, धर्म से या सामान्य रूप से जिसको हम धर्म मानते हैं कि सती प्रथा भी धर्म है, जाति प्रथा भी धर्म है, पर्दा प्रथा भी धर्म है, ठीक है ना, कुतिया माई की पूजा करना भी धर्म है, होती है ना, कहाँ होती है कुतिया माई की पूजा? नहीं देखा आपने? बिहार में होती है कुतिया माई की पूजा। एक कुतिया मतलब डाग का मंदिर बना है, उसकी पूजा होती है, ठीक है। तो नहीं, जो भी हम नहीं कह रहे हैं, हम गलत है सही, उस पर हम कमेंट करने के लिए एलिजिबल नहीं है। लेकिन अगर इस तरह की कोरोना माई की पूजा होने लगी थी, बीच में कोरोना आया था तो, तो यही तो कह रहा हूं ना कि बिना विज्ञान के बिना धर्म क्या है, आन्हर छे हंड्रेड परसेंट। तो यही पर कह रहा हूं कि जो अगर इस तरह की बात है, अगर उसमें कोई भी धर्म हो, अगर उस धर्म में विज्ञान नहीं है तो वो पूरी तरह से क्या है, हंड्रेड परसेंट आनर है। तो यहाँ आनर का मतलब क्या? आनर का मतलब ये है कि वो अनुभवहीन है, उसके पास सही गलत करने का अनुभव नहीं है, उसके पास एक्सपीरियंस नहीं है कि वो सही और गलत का फैसला, ठीक है ना। अगर जिस धर्म में विज्ञान नहीं है तो वो अधिकारी या जो अधिकारी अगर उसके धर्म है लेकिन उसको विज्ञान नहीं पता है तो वो अविवेकीहीन, अविवेक होगा उसके पास, और वो सही गलत का फैसला नहीं कर सकता है। अधिकारी कर पाएगा? ठीक है। दिशा अनुभवहीन, अच्छा दिशाहीन होगा, ऐसा अधिकारी क्या होगा? दिशाहीन, किस दिशा में जाना है, क्या काम करना है, दिशा उसको नहीं पता। टारगेट, एक प्रशासनिक अधिकारी को क्या लक्ष्य है उसका, उसको लक्ष्य नहीं पता होगा। तो अंधकार का मतलब यहाँ पर ऐसा नहीं कि लाइट नहीं आ रही है, अंधकार का मतलब उसको दिशा नहीं पता है, उसको डायरेक्शन नहीं पता है, उसको पाथ नहीं पता है कि हमको करना क्या है आखिर। आप सोचिए ना, एक सिंपल सी बात बताता हूँ, आपके जिले में एक अधिकारी आता है और नाम कमा के जाता है, और दो चार जनरेशन उसको याद रखती है कि मेरे जिले में एक डीएम आया था, और एक अधिकारी आया और कब चला गया पता ही नहीं चलता है। और एक अधिकारी ऐसा भी आता है, चला गया बड़ा बढ़िया हुआ, तीनों आए भाई, तीनों का सिलेक्शन तो एक ही कमीशन ने किया था। एक आया नाम कमा के गया, एक आया पता ही नहीं चला कब आया कब गया, और एक आया तो चला गया, बड़ा बढ़िया हुआ, सुकून मिला हमको। मतलब जो मिल जाए लाओ दस रुपया बाइक किनारे करो, तो ऐसे अधिकारी का चले जाना ही बढ़िया है। तो कहने का सेंस क्या कि यहाँ पर आपने कैसा परफॉर्मेंस किया, कैसा प्रदर्शन किया, उस प्रदर्शन के आधार पर यह होगा कि आप जो है अंधे हैं कि है ना, आनर है, आनर है ना। आनर का मतलब है कि अगर आप कोई भी धार्मिक बात करिए, ठीक है ना, और उस धर्म में क्या हो, तो भाई हम कहते हैं पर्दा प्रथा, हम धर्म के आधार पर क्या कहें, पर्दा प्रथा सही है, ठीक है ना। गांव में पर्दा प्रथा चल जाएगी, मुखर्जी नगर में जरा पर्दा घूंघट निकाल के चलाओ जरा रोड पर, कौन मार करके चल गया, जब तक घूंघट उठा के दादा बाइक चली गई गांधी विहार मोड़ पर। वो पर्दा प्रथा किस काम की, हम एग्जाम्पल से समझा रहे हैं। तो यहाँ पर अगर आपका कोई धर्म है और उस धर्म में विज्ञान की भूमिका नहीं है, तर्क की, विश्लेषण की भूमिका नहीं है, तो वो विज्ञान क्या हो सकता है, आपको पूरी तरह से अंधा बना देगा। आप सही गलत का कभी फैसला नहीं कर पाएंगे, आप अनैतिक हो सकते हैं, आप दुराचारी हो सकते हैं, समाज के लिए हानिकारक हो सकते हैं। बापू तो सेहत के लिए बड़ा हानिकारक है, वो भी हो सकते हैं, ठीक है ना। तो इसलिए जरूरी है कि अगर हम धर्म का प्रयोग कर रहे हैं तो उस धर्म में विज्ञान हो, यानी कि विज्ञान और धर्म एक दूसरे के अब क्या हो गए, पूरक हो गए। इस एंगल से, इस लाइन को अगर हम आधार बनाएंगे तो हंड्रेड परसेंट जितना विज्ञान की जरूरत उतना ही धर्म की जरूरत है, ठीक है ना। नहीं तो आनर का मतलब यहां से रिलेशन क्या है, हंड्रेड परसेंट का है। तो इस, इस लाइन में विज्ञान और धर्म का रिलेशन फिफ्टी फिफ्टी नहीं है, हंड्रेड परसेंट का है। हंड्रेड परसेंट धर्म और हंड्रेड परसेंट साइंस। साइंस के बिना धर्म अधूरा पूरी तरह से, और धर्म के बिना साइंस अधूरी है। लेकिन इस वाली लाइन में फिफ्टी फिफ्टी है, यानी कि धर्म के बिना विज्ञान फिफ्टी परसेंट सही है और धर्म के बिना विज्ञान फिफ्टी परसेंट गलत है। बात समझ आ गई? तो इस एंगल से इसको लिखना है। तो समझ में बात आई? ठीक। अब इसको थोड़ा सा कैसे लिखना है वो समझा देता हूं, लेकिन एक चीज बता रहा हूं, जो मैं अब, अब बताने जा रहा हूं वो आपके लिए सिर्फ एक मॉडल आंसर हो सकता है, या ऐसा ही होगा ये नहीं।
किसमें? जितना समझाया हूँ आप जरा सा लिख करके किसी कोचिंग में चले जाइए, सर ये टॉपिक है, हमने निबंध लिखा है, बताइए कितना नंबर मिलेगा, हमको छोड़ दीजिए, ठीक है ना। तो जिसका भाई जिसका सिलेबस नहीं, जिसका स्ट्रक्चर नहीं, वो कैसे डिफाइन होगा? मुद्दा तो यही है, जिसका कोई टॉपिक ही नहीं है। लेकिन इसमें यह नहीं देखा जाता है कि आपने क्या स्ट्रक्चर लिखा है, इसमें यह देखा जाता है कि आपने जो चीज़ कही उसको कितने एंगल से आपने चीज़ों को देखा, समझा और उसके पीछे क्या लॉजिक दे, ठीक है ना। हाँ, तो वह फॉर्मेट बताने जा रहा हूँ ना, वही बताने जा रहा हूँ, ठीक है। चलिए, उसीलिए अभी तक तो हम आपको एक समझा रहे थे, अब फॉर्मेट की बात में आ रहा हूँ। आ जाओ भाई, हैंग हो रहा है। तो इसका एक एंगल, जहां दूसरा वाला सेगमेंट है धर्म के बिना विज्ञान अनर्थ है, इसका मतलब दोनों में रिलेशन क्या है? ये हैंग हो रहा है, जरा सा पेज खोल दी तो ट्वेंटी नंबर, ट्वेंटी नंबर अभी नहीं आ रहा था। किसको, कहाँ से, हमें क्या यहाँ से? मेरा काम आपके दिमाग को खोल देना है, और दस बारह निबंध पढ़ाते पढ़ाते आपके दिमाग इतना खुल जाएगा, आप किसी भी विषय कोई आ जाए आप लिखने के लिए तैयार रहेंगे, ईमानदारी से एकदम आप निश्चिंत रहिए। और टफ एक चीज बताएं, सरल मार्ग सुझाने वाला, नीलेश जैन सर कहते हैं सरल मार्ग सुझाने वाला आपका शुभचिंतक नहीं हो सकता है। नहीं, मार्ग से ही मतलब है। तो आप बताइए कि भाई सारे बच्चे सामान्य आंसर लिखें, आपका जो आंसर थोड़ा स्पेसिफिक होगा तो कम से कम दो चार नंबर तो अधिक मिलेगा ना। यहाँ से ये अच्छा ठीक है। मार्क्स की बात करें तो भाई हमको, हम अगर प्रशासनिक एंगल लेकर के आए, कोई धर्म और विज्ञान पर है कि धर्म में ये प्रथा है वो प्रथा है, और हमने क्या समझाया एक प्रशासनिक अधिकारी को कैसे काम करना है, तो आप बताइए किसको नंबर मिलेगा? ऑब्वियसली मिलेगा, क्योंकि जा रहे हैं। ठीक। हाँ, ऑप्शनल को लेकर के, हाँ नहीं तो देखिए ऑप्शनल सबसे बड़ी समस्या ये है ना कि ऑप्शनल आपकी पर्सनालिटी को जज नहीं कर रहा है, ऑप्शनल आपके नॉलेज को जज कर रहा है। सबसे बड़ी बात तो ये है। तो जो चीज़ जिस काम के लिए आप जा रहे हैं उसमें आपका जजमेंट ही नहीं हो रहा है तो फिर बेकार है ना। देखिए निबंध में और gs में या ऑप्शनल में एक बेसिक डिफरेंस है। निबंध वैक्यूम है, स्पेस अंतरिक्ष है, कुछ भी हो सकता है। और सब्जेक्ट में और ऑप्शनल में क्या है, टॉपिक है, उसको रट्टा मार लो, उस पर पूछेगा, लिख जाके लिख देंगे। तो जब पहले से आप तैयार और जाके लिख देंगे तो वहां पर आप इमीडिएट आपकी क्या क्षमता है, कैपेसिटी हमको नहीं पता चल पा रही है, तो रट्टा मार करके आप वहां छाप के चले आएंगे। लेकिन प्रशासनिक अधिकारी को पास्ट के आधार पर काम नहीं करना, पास्ट की यादों के आधार पर वो नई जगह जाएगा, नए चैलेंजेस होंगे, नई चुनौतियां होंगे, तो वहां पर आपको इमीडिएट एनालिसिस करके क्या करना है, चीज़ों को सोचना है, समझना है और तुरंत एक्शन लेना है कि क्या करना हो क्या नहीं करना है। ठीक है ना। बहुत करेंगे तो अपने सीनियर जूनियर से क्या कर सकते हैं, एक बार कोऑर्डिनेट कर सकते हैं। तो इसके लिए तो हमें अपनी क्षमता को इम्प्रूव करना होगा। हाँ नहीं जरूरी नहीं, देखिए वो एंगल आएगा तब ना। जैसे इसमें धर्म और विज्ञान का ही एंगल है, लेकिन हम दूसरे एंगल को भी लाने की कोशिश कर रहे हैं प्रशासन पे।
आप धर्म में सारे एंगल को जोड़ दिए, नैतिकता को जोड़ दिए, अपने कर्तव्यों को जोड़ दिए, अपने सरकार मतलब वो को भी जोड़ दिए, आप सत्य को जोड़ दिए, अहिंसा को जोड़ दिए, तो एक तरह से तो हर चीज़ इसमें इंक्लूड हो गया थोड़ा थोड़ा।
हाँ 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 ऑब्वियसली। देखिए देखिए अच्छी बताएं आपको, कहीं पर भी कोई अपराध होता है तो अपराध को रोकने की जिम्मेदारी पुलिस की है, लेकिन अपराध हो गया तो जांच दो ही होती है, या तो मजिस्ट्रेट इंक्वायरी होगी या तो जुडिशियल इंक्वायरी होगी, पुलिस इंक्वायरी तो नहीं होती ना। क्यों नहीं? अगर कहीं अपराध हुआ है तो मजिस्ट्रेट क्या करेगा, मजिस्ट्रेट उस अगर एक्स क्राइम हुआ है तो एक्स आ, अगर एक्स क्राइम हुआ है तो एक्स क्राइम को वो सोशल एंगल से भी देखेगा, पॉलिटिकल एंगल से भी देखेगा, इकोनॉमिक एंगल से भी देखेगा। गरीब आदमी मर्डर कर दिया गरीबी में, ठीक ना? हाँ, और भी एंगल की उसका जो व्यक्ति जिसने मर्डर किया वो तो हैबिचुअल तो नहीं है, तो सारे एंगल से देखेगा। तो उस अपराध के बारे में वो रियली क्या पिक्चर निकल के आएगी उसको क्या कर सकता है, वो समझ करके रिपोर्ट देगा। उसके आधार पर फिर उस तरह की घटना का रिपीटिशन ना हो उस पर सरकार क्या करेगी, सोचेगी, एक्शन लेगी। लेकिन अगर पुलिस जांच करती तो क्या होता कि सिर्फ ये मर्डर क्यों हुआ और किसने मर्डर किया, इसकी पकड़ लो, बस काम खत्म। हाँ हाँ, तो सीबीआई जांच का मतलब क्या है? उस चोर को पकड़ना जिसने क्राइम किया है। लेकिन अगर जुडिशियल इंक्वायरी होगी तो इस तरह की घटना का कभी कोई रिपीटिशन ना हो, सारे एंगल से सोचा जाएगा, कहाँ टेक्निकल खामी रह गई, कहाँ पर हमारे एम्प्लॉय की खामी है, कहाँ पर ट्रैक की खामी है, कहाँ पर लाइट जो ट्रैफिक लाइट सिग्नल है उसकी खामी है, हर एंगल से बात होगी। और सीबीआई तो हर एंगल से बात नहीं करेगी ना, वो तो खोजेगी किसने लापरवाही, बस काम खत्म। तो मजिस्ट्रेट का काम, आप जिला चला रहे हैं, अगर डीएम आप बनने जा रहे हैं तो आपको हर एंगल से सोचना पड़ेगा। तो जितना आपका ओपिनियन ब्रॉड होगा, जैसा उन्होंने बताया ना सर, आपने सत्य लाया, हिंसा लाया, नैतिकता लाया, प्रशासन लाया, तो ये आप दिखाइए कि मेरा ओपिनियन कितना ब्रॉड है, कितने अलग अलग एंगल से मैं एक विषय पर क्या कर सकता हूँ, सोच सकता हूँ। और जितना बड़ा एंगल आपका होगा उतना ही आप एक अच्छे प्रशासनिक अधिकारी का क्लेम कर सकते हैं, दावा कर सकते हैं कि भाई मैं इसके लिए योग्य हूँ। और नहीं बड़ा विचार लेकर के आएंगे तो फिर सिलेक्ट तो हो जाएंगे मेहनत से, आज gs के दम पर, फलाने के दम पर, धमाके के दम पर, लेकिन जिला शिक्षा अधिकारी, जिला गन्ना विकास अधिकारी, जिला मत्स्य विकास अधिकारी, मछली पालन कराते रहिए, वो भी मिलेगा, लेकिन जो मजा उसमें उसमें नहीं है, ठीक है ना। हाँ, ऑब्वियसली होगा। नहीं, एंगल दोनों आपने देखा, देखा कौन सा एंगल थोड़ा सा बेटर लगा? हम ये नहीं पूछ रहे हैं, दोनों अच्छे होंगे। मैं अगर वो भी लिख रहे होंगे, उन, उन्होंने उसमें कहा होगा कुछ तो निश्चित रूप से अच्छा होगा। हाँ, तो नहीं, तो उसने से जो हमने समझाया और जो आपको थोड़ा बहुत याद आ रहा है, उससे क्या लगा कि हम थोड़ा सा ज़्यादा नंबर गेन कर सकते कि नहीं?
हाँ हाँ ठीक है, लेकिन हमारा हमारा सिर्फ देखिए, जब आप ग्रेजुएशन में होते हैं ना तो हम कहते हैं पांच पेज लिख के आओ, नंबर मिल जाएगा, पास हो जाओगे। कमीशन में पास सब होते हैं, सेलेक्ट होना है आपको, पास नहीं होना है। तो आपको अगर एक एक नंबर से भी अगर आप गेन कर ले जाते हैं तो आप समझ लिए आपकी मेरिट डिस्टर्ब हो जाएगी, नीचे से ऊपर जा सकते हैं।
डॉक्टर
हाँ
तो डॉक्टर उनका माइंड सेटअप कुछ थिंकिंग से होता है।
ऑब्वियसली डॉक्टर वाला माइंडसेट आएगा, डॉक्टर वाला भी माइंडसेट इसमें, इस आर्टिकल में जो मैं समझाने जा रहा हूँ वो डॉक्टर का माइंडसेट भी बता रहा हूँ।
और
बस नहीं है, नहीं होता है।
नहीं, हाँ मैं ऑब्वियसली मैं बता रहा हूँ, एक मिनट रुकिए। नहीं नहीं देखिए, समझ होती है हर आदमी की अपनी एक प्रोफेशन की समझ होती है, ठीक है ना। मैं आपको दिखाता हूँ, जो डॉक्टर वाली आपने बात कही ना वो भी मैं समझाता हूँ। नहीं, ये निबंध में ये आज मैं नहीं कह रहा हूँ, आज आप कह रहे हैं ना, ये आर्टिकल कल का इसमें पहले से लगा हुआ है और उस चीज़ को मैंने डाला हुआ है। ऐसा क्यों हो रहा है? हम्म? हाँ चलिए, अब देखिए, हमने दो एंगल बताए थे कि धर्म और विज्ञान एक दूसरे क्या हो सकते हैं, पूरक हो सकते हैं, हंड्रेड परसेंट वाला, ठीक है ना। तो धर्म और विज्ञान, अब उसी लाइन को मैं आगे ले जा रहा हूँ। अगर हम एक इसको एक ढांचे में ढाल दें तो क्या हो सकता है? धर्म और विज्ञान यह दोनों एक दूसरे के विरोधी ना होकर एक दूसरे के पूरक हैं, ठीक है, कंप्लीमेंट्री हैं। यदि धर्म में विज्ञान न हो, धर्म में विज्ञान न हो तो वह धर्म अंधविश्वास में परिवर्तित हो जाएगा। अगर धर्म में विज्ञान न हो तो क्या मानेंगे हम? अंधविश्वास ही होगा, ठीक है। जैसे हम कहें भाई किसी को बहुत आ, आ, क्या कहें टर्मिनस इलनेस हो, हम कहते हैं जाओ भैया ये मंत्र मार दो और ठीक हो जाएगा, तो क्या है? अंधविश्वास ही है, ठीक है ना। तो धीरेन्द्र शास्त्री के पास जाइए, ठीक है, हम सिर्फ इसकी भूमिका बता रहे हैं। और वह समय के साथ समाज में विभिन्न प्रकार की सामाजिक कुरीतियों को क्या करेगा? हाँ, अगर धर्म में विज्ञान नहीं है, जितनी भी आप समस्याएं समाज की सामाजिक कुरीतियों को देख रहे हैं, तो होता क्या है कि उन कुरीतियों को मैनेज करने के लिए धर्म की चादर ओढ़ी जाती है, ठीक है ना। इसीलिए आप देखेंगे अगर कार्ल मार्क्स को आपने पढ़ा हो तो कार्ल मार्क्स धर्म को किसकी संज्ञा देता है? ओपियम, अफीम की संज्ञा देता है, ठीक है ना। क्यों कहता है कि जैसे मान लीजिए मैं बहुत अपराधी टाइप का आदमी हूँ, ठीक है ना, और आप मेरा विरोध करना चाहते हैं, लेकिन रोज मैं अपराध करने के बावजूद सुबह जाऊं, काली माता की जय, दो माला पहना दूं, नहीं नहीं नहीं, बहुत अच्छा आदमी है, बहुत पुजारी आदमी है, संत आदमी है, पता चला कि मैं कितना मर्डर किया हूँ, लेकिन दुनिया की नज़र में क्या दिखा रहा हूँ, संत आदमी हूँ। तो धर्म ने क्या किया, आपको मेरे खिलाफ बगावत करने से रोक दिया कि नहीं आदमी अच्छा है, भले मर्डर करता है लेकिन आदमी अच्छा है, रॉबिन हुड वाली छवि है। बात समझा रहे हैं? हाँ? हाँ, वही चीज वही कह रहा हूँ, आपके यहाँ भी कुछ ऐसा है, अब किसी का नाम नहीं लूंगा, बिहार में ऐसा बहुत है। तो वो समाज में क्या करेगा, सामाजिक कुरीतियों को जन्म देगा। इसी कारण कई बार वैज्ञानिकता, वैज्ञानिकता मतलब विज्ञान विहीन धर्म को धार्मिक पाखंड कहकर पुकारा जाता है, ठीक है, ठीक है। इसके विपरीत यदि विज्ञान में धर्म न हो, विज्ञान में न, धर्म न हो तो वह अनैतिक हो जाएगा। विज्ञान में धर्म न हो तो अनैतिक हो जाएगा। इसको समझा देता हूं, आगे लिखा हुआ है। जैसे मान लीजिए मैं एक डॉक्टर हूं, बहुत अच्छा इलाज करता हूं, बहुत अच्छा सर्जन हूं, मेरे पास विज्ञान है, लेकिन बिना पैसा लिए इलाज नहीं करूंगा, चाहे आप मर जाइए चाहे जिंदा रहिए। तो क्या है, मैं सही कर रहा हूं? धर्म नहीं, अनैतिक हो जाएगा, ठीक है ना। है? तो वही कह रहा हूं ना, बात समझ आ गई। तो वो अगर इसी इसके विपरीत यदि विज्ञान में धर्म ना हो तो वह अनैतिक हो जाएगा। जैसे मान लीजिए अनैतिक का और एग्जाम्पल मैं समझाता हूँ। भाई ईश्वर ने मेल फीमेल बनाया है, ठीक है ना, तो मेल फीमेल अगर रिलेशन बनाते तो कोई दिक्कत नहीं है, वहां पर साइंस की दृष्टि से कोई दिक्कत है नहीं। लेकिन अगर ब्रदर और सिस्टर के बीच में रिलेशन बने तो उसको क्यों अनैतिक कहते हैं? उसके पीछे साइंस नहीं है। साइंस तो कहता है भाई दो ही चीजें, बायोलॉजिकली वो मेल है वो फीमेल है, रिलेशन हो सकते हैं। हाँ हाँ, लेकिन इसको धर्म रोकता है। क्यों रोकता है कि नहीं भाई अनैतिक है ये। धर्म ने रोका ना कि ये काम ना करिए, जो है हम भाई बहन है उनके बीच में इस तरह का कोई रिलेशन नहीं हो सकता है, वो अनैतिक है। तो किसने रोका?
धर्म ने तो अलाउ कर दिया, जैसे आप जितना एल जी बी टी क्यू के राइट्स की मांग हो रही है तो साइंस ने तो अलाउ कर दिया, लेकिन अभी भी धर्म उसको क्या कर रहा है, रोकने की कोशिश कर रहा है। या सरकार भी उसको मना कर रही है कि नहीं, हम, अ, जो होमोसेक्सुअल मैरिज है उसको हम परमिशन नहीं देंगे। साइंस की दृष्टि से परमिशन हो सकती है, लेकिन उस, वो क्या कह रहे हैं कि ऐसी स्थिति में तो आने वाले समय में परिवार के लोग भी, भाई बहन भी क्या कर सकते हैं, मांग कर सकते हैं कि भाई हमको अधिकार चाहिए, तो वह अनैतिक हो जाएगा। अनैतिकता, अनैतिकता के आधार पर सरकार ने जो सुप्रीम कोर्ट में कहा है कि नहीं भाई हम होमोसेक्सुअल मैरिज को परमिशन नहीं देंगे, रिलेशन को देंगे लेकिन मैरिज को परमिशन नहीं देंगे, तो वो क्या हो जाएगा, अनैतिक हो जाएगा। बात समझ आ गई? ठीक है। विज्ञान में धर्म की भूमिका विज्ञान का सदुपयोग करना सिखाती है। अगर विज्ञान में धर्म है तो क्या करेगा आपको, सदुपयोग, कैसे उसको अच्छे से यूज करना है। ठीक है, उदाहरण के लिए यदि विज्ञान धर्म विहीन हो तो एटम बम बन जाएगा और जनसंहार का कार्य करेगा। एक एटम बम छोड़ दीजिए, ठीक है ना, और यही बम और विज्ञान के साथ धर्म जुड़ जाए, एटॉमिक एनर्जी कैंसर जैसी बीमारी का इलाज भी ये क्या कर सकती है, एटॉमिक एनर्जी कर सकती है, रेडिएशन थेरेपी है ना, तो आपकी बीमारी का इलाज कर सकती है, वो आपको एनर्जी दे सकती है, उसको सिविल एनर्जी ही बोलते हैं एक तरह से, जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करती है। तो वही एनर्जी अगर उसके साथ धर्म जुड़ा हुआ है तो क्या है, नैतिकता के साथ बात करेगी, वही आपके लिए फायदेमंद हो सकती है, आपके लिए हितकर हो सकती है, ठीक है ना। और धर्म जुड़ गया तो क्या करेगा, लोक कल्याण की अभिवृद्धि, जनता की क्या करेगा, हितों की अभिवृद्धि करेगा, ठीक है ना। और एटॉमिक एनर्जी के रूप में प्रयोग कर सकते हैं। इस प्रकार धर्म और विज्ञान एक दूसरे के पूरक हैं। बात समझ आ गई? ठीक है, थोड़ा और आगे चलते हैं, है ना। धर्म और विज्ञान के बीच पूरकता का संबंध स्थापित करने के पहले यह समझना आवश्यक है कि धर्म क्या है, जो हमने आपको समझाया। धर्म क्या है? भारत में जो धर्म की परिभाषा है वह रिलीजन की अवधारणा से भिन्न है, ठीक है। हाँ, रिलीजन का संबंध जहां अलौकिक शक्तियों से, सुपरनेचुरल पावर, वही धर्म का संबंध मानव होने के नाते हमारा स्वयं और अपने समाज के प्रति क्या कर्तव्य और उत्तरदायित्व है से संबंधित है। हम मानव हैं तो मानव का मतलब क्या होता है, चलिए यहाँ पर एक बात और समझाऊं। मानव धर्म भी होता है या मानवाधिकार भी होता है, ठीक है। तो what is difference between man and human? Man मतलब ओनली वन, मैन, ह्यूमन, क्योंकि यहाँ पर हमने क्या इस्तेमाल किया, मैन सब ह्यूमन ना, मानव। देखिए, हाँ, देखिए man it is biological phenomena. यहाँ मैन का मतलब मेल फीमेल से नहीं है, मैन का मतलब बायोलॉजिकल फिनोमिना, ठीक है ना। मैन जो है क्या है, जैविक अवधारणा है। आप मेल है फीमेल है तो क्या है, बायोलॉजिकल फिनोमिना है, ईश्वर ने बनाया है, नेचर ने बनाया है, ईश्वर नहीं कहा जाना नेचर ने बनाया है, ठीक है ना। लेकिन इस मैन के साथ जब सोशल वैल्यूज ऐड हो जाए, क्या जुड़ जाए, सोशल वैल्यूज यानी कि सामाजिक मूल्य जुड़ जाए कि हम पुरुष हैं तो हमारा रहन सहन खान पान जीवन शैली ऐसी होगी, और आप महिला हैं तो आपकी रहन सहन खान पान ऐसे होगा, वैल्यू जुड़ जाएँगे। तो वैल्यू जब जुड़ती है किसके साथ, मैन के साथ, ठीक है ना, वो वैल्यू हर समाज की अलग अलग होगी। तो जब समाज के साथ मैन के साथ क्या जुड़ जाए, वैल्यू जुड़ जाती है, तो क्या बनता है, ह्यूमन। क्या बनेगा, ह्यूमन। इसीलिए कभी भी जब सोसाइटी की बात होगी तो कभी मैन सोसाइटी नहीं होती है, हमेशा ह्यूमन सोसाइटी की बात होगी, क्योंकि सोसाइटी में क्या है, रिलेशंस हैं। समाज में क्या होगा, समाज तो रिलेशन से बनेगा ना, और रिलेशंस किस आधार पर बनेंगे, कल्चर के आधार पर। हम किसके साथ कितना रिलेशन रखेंगे, कितनी डिस्टेंस मेंटेन करेंगे, ये कौन सिखाएगा, कल्चर। तो कल्चर किसका हिस्सा, वैल्यू, सोशल वैल्यू का हिस्सा। तो जब सोशल वैल्यू एक बायोलॉजिकल एनिमल के साथ, जैसे माँ के गर्भ से बच्चा जन्म लिया तो क्या है, मैन है, लेकिन वो बच्चा जैसे जैसे ग्रो करेगा, बड़ा होगा, वो क्या सीखेगा, सोशल वैल्यू उसके अंदर ऐड होती जाएगी, तो वो मैन से ह्यूमन बनने की प्रक्रिया में चल पड़ेगा, और ये प्रक्रिया लाइफ लॉन्ग चलती है। इसी को बोलते हैं सोशलाइजेशन या समाजीकरण। अब आपको समझ में आया नेल्सन मंडेला के बारे में क्यों कहा गया कि वो मैन थे, एक आदमी जो जन्म लिया, लेकिन उसने समाज के मूल्यों को अपनाया, समाज के मूल्यों के लिए संघर्ष किया, तब वो क्या बना, ह्यूमन बना।
ठीक है, तो आगे चले। तो मानव होने के नाते हमारा स्वयं और अपने समाज के प्रति क्या कर्तव्य है और उत्तरदायित्व है से संबंधित है। इसलिए हमारे यहाँ धर्म का संबंध पारलौकिक जीवन से न होकर लौकिक जीवन से, पारलौकिक मतलब दैट वर्ल्ड से नहीं है, दिस वर्ल्ड से है। ठीक है, हाँ। यदि हम अपने चार पुरुषार्थों की बात करें, समझा था ना, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, तो चार पुरुषार्थों की बात करें तो उसमें धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष की बात की गई है। इन चारों में सबसे पहले धर्म को महत्व दिया गया। क्यों? क्योंकि पहले अगर हम आपको धर्म नहीं सिखाएंगे तो अर्थ और काम में आप इतना इन्वॉल्व हो जाएंगे कि आप क्या हो जाएंगे, करप्ट हो जाएंगे, अनैतिक हो जाएंगे, भ्रष्टाचारी हो जाएंगे। ठीक है ना। इसका कारण यही है कि अगर धर्म नहीं है तो आदमी अपने अर्थ और काम में इतना संलिप्त हो जाएगा कि वह इसके लिए अनैतिक कार्य करने लगेगा, जो अनैतिकता की हमने बात की। ठीक है, और ऐसी स्थिति में वह इतना पथ भ्रष्ट हो जाएगा, करप्ट हो जाएगा कि उसके लिए मोक्ष की प्राप्ति, अगर इसी चार पुरुषार्थ के संदर्भ में बात करें तो मोक्ष की प्राप्ति का मतलब एक अच्छा जीवन नहीं जी पाएगा। ठीक है ना। इसीलिए हमारे सांसारिक जीवन में सबसे पहले धर्म को महत्व दिया गया है। तो धर्म का मतलब अभी भी ईश्वर नहीं, सांसारिक जीवन में हमारे जो कर्तव्य हैं एक दूसरे के प्रति, जैसे माँ का कर्तव्य, पिता का कर्तव्य, भाई का, राजा का, अधिकारी का, सबका क्या है, धर्म है। ठीक है ना। हाँ, इसके विपरीत यदि विज्ञान की बात की जाए तो विज्ञान की परिभाषा सामान्य अर्थ में हो सकती है, सुसंगठित, क्रमबद्ध और व्यवस्थित ज्ञान को विज्ञान कहते हैं। सामान्य सा अर्थ, साइंस क्या है, सिस्टमेटिक नॉलेज। ठीक है ना। दैनिक जीवन में विज्ञान कार्य कारण संबंध पर आधारित होता है, cause effect relationship. Daily life में साइंस का मतलब क्या, कॉज इफेक्ट, कि इस घटना के पीछे ये सर्टेन कॉजेज हैं, है ना। हाँ, विज्ञान में तार्किकता होती है, लॉजिक होती है, अभी समझाया था आपको। इसीलिए जहां भी तार्किकता होगी उसमें वैज्ञानिक दृष्टिकोण होगा, जहां तर्क है वहां विज्ञान है। ठीक है ना। वैज्ञानिक दृष्टिकोण हर कार्य के लिए आवश्यक है। कोई भी काम कर रहे हैं तो उसमें क्या चाहिए, तर्क चाहिए। ठीक है, लेकिन केवल वैज्ञानिक दृष्टिकोण समाज का भला नहीं कर सकता है। हर जगह हमने कहा ना, जहां काम करिए वहां क्या चाहिए, तर्क चाहिए। हमने कहा विज्ञान हर जगह जरूरी है, लेकिन ठीक है ना, मम्मी पापा बच्चे को क्यों खिला रहे हैं, उनको तो कुछ भी नहीं बोलता, वो कोई रिप्लाई नहीं देता छोटा सा, कई बार उनके शर्ट पे सुसु कर देता है, फिर भी उसको कुछ नहीं बोलते हैं। उसके पीछे तर्क नहीं है, उसके पीछे धर्म है, है कि नहीं है? ठीक ना। तो हर जगह तर्क से काम नहीं चलेगा। ठीक है, अभी इसके आगे इसमें इस बात को मैं शामिल करूंगा।
ठीक है ना? क्योंकि धर्म से परे तार्किकता समाज को हानि पहुंचा सकती है, ठीक है ना? यानी कि अगर धर्म नहीं है और विज्ञान है तो समाज को क्या कर सकता है? हानि पहुंचा सकता है। उदाहरण के लिए एक विश्व प्रसिद्ध कुशल चिकित्सक है, जो आपने बात की थी, मैं आज का नहीं बहुत पहले का आर्टिकल ये लिखा हुआ है जिस दिन आया था, ठीक है ना? उसके यहाँ जो भी मरीज गया उसका इलाज अत्यंत कुशलतापूर्वक किया, लेकिन वह बिना पैसे लिए इलाज नहीं करता है। इलाज अगर गए तो आप पैसा अगर आपके पास है तो फिट करके भेजेगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर पैसा नहीं है तो, तो फिर आप जानिए हम इलाज नहीं करेंगे। ऐसा डॉक्टर कुशल और योग्य होने के बावजूद समाज के लिए हानिकारक है। धर्म विज्ञान तो है लेकिन धर्म नहीं है, ठीक है। अब एक कहानी सुनाता हूं, ठीक है। एक कुशल डॉक्टर था, कुशल मतलब अच्छा एक्सपर्ट है वो। वह डॉक्टर बिना पैसे लिए किसी मरीज को नहीं देखता था। कुशल था लेकिन बिना पैसे लिए किसी को नहीं देखता था। एक दिन उसके पास उसके हॉस्पिटल में नर्स आई और बोली कि एक पेशेंट आया है, पेशेंट पर हमने सिंगल इन्वर्ट कामा लगाया है। देखा आपने, ये भी समझते चलिए, नीलेश जैन सर की क्लास होगी तो सिखाएंगे क्यों लगता है, ठीक है ना। तरीका क्या होता है, क्योंकि पेशेंट जो है वो हिंदी भाषा का शब्द नहीं है, हम किस में लिख रहे हैं, हिंदी भाषा का जो रनिंग लैंग्वेज है वो हिंदी है, लेकिन टर्म किसका यूज़ किया, इंग्लिश का। तो जब भी कभी इस तरह की बात हो कि जिस भाषा में आप आंसर लिख रहे हो और उसके अतिरिक्त दूसरे भाषा का आप टर्म यूज कर रहे हैं या शब्द इस्तेमाल कर रहे हैं, तो उसको क्या करिए, सिंगल इन्वर्ट कामा में डाल दीजिए, ठीक है ना। पूरी तरह जख्मी है, उसका तुरंत ऑपरेशन किया जाना जरूरी है, उसके घर वालों से संपर्क नहीं हो पा रहा है। डॉक्टर साहब से नर्स आकर बोलती है, नर्स आई और बोली कि आप उसका इलाज शुरू कर दीजिए और घर वालों से बात हो जाएगी तो हम मुझसे पैसा ले लेंगे, ठीक है ना। डॉक्टर साहब ने स्पष्ट तौर पर उस मरीज को देखने से ही मना कर दिया। कुछ देर बाद उस घायल व्यक्ति की मौत हो गई, ठीक है। इसी बीच जब उसके परिवार वालों से संपर्क किया गया तो पता चला कि जो मरा व्यक्ति है उस डॉक्टर साहब का बेटा था, और डॉक्टर साहब फोन स्विच ऑफ करके बैठे थे, कोई सिफारिश ना आ जाए, इसलिए उनसे संपर्क नहीं हो पा रहा था। अब डॉक्टर साहब को पछतावा हो रहा था कि अगर उसको देख लिए होते तो अपने बेटे की जान बचा सकते थे। तो यहाँ पर विज्ञान तो था लेकिन अनैतिकता ने क्या किया, अनैतिकता ने या धर्म अधर्म ने क्या किया, ठीक, तो आपने अपना ही नुकसान कर लिया। ठीक है, यहाँ पर भी उसने विज्ञान का धर्म तो निभाया, लेकिन धर्म का विज्ञान नहीं निभाया, कहानी खत्म हो गई। ठीक है, आज के धर्म के विकास में, आज धर्म भी बहुत ज्यादा धर्म फैला है, धर्म के विकास में विज्ञान की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है। आज जितना साधु बाबा का प्रवचन सुन रहे हैं आप लोग, वो किसमें? टीवी पर। टीवी क्या है? विज्ञान है। ठीक है, विभिन्न धार्मिक सिद्धांतों के वैज्ञानिक दृष्टि से व्याख्या हो रही है। आज जितने भी आप मरीज देख रहे हैं, चाहे डायबिटीज के हों, चाहे और तरह की बीमारियों के हों, उन सभी के बारे में आप क्या रिसर्च हो रही है कि हमारे वेदों में, हमारे उस ग्रंथ में, हमारे इस ग्रंथ में ये इलाज की बात कही गई है। यानी कि जो धार्मिक विषय है उसकी क्या हो रही है, वैज्ञानिक दृष्टि से व्याख्या हो रही है। ठीक है ना, यानी कि धार्मिक विषयों पर वैज्ञानिक दृष्टिकोण से विचार विमर्श हो रहा है। धर्म में लिखा है कि भाई आप ये चीज खाओगे तो बीमार पड़ जाओगे, लेकिन अब उसका क्या हो रहा है साइंटिफिकली, पहले हम कहते थे हल्दी खाओ तो अच्छा रहोगे, अब हल्दी को क्या किया गया, प्रूव कर दिया हर चीज ने कि नहीं हल्दी खाएंगे तो आप हेल्दी रहेंगे। तो जो हमारे यहाँ पहले एक धार्मिक मान्यता थी कि हल्दी खाना चाहिए आप सुरक्षित रहेंगे, उसको साइंस ने क्या किया, प्रूव कर दिया। तो बहुत सारे ऐसी मान्यताएं हमारे धर्म में रही हैं जिसको अब साइंस क्या कर रही है, प्रूव कर रही है कि नहीं ये क्या है, सही है। वर्ल्ड लेवल पर जो रिसर्च हो रहे हैं वो क्या कर रहे हैं, इंडिया में खाना खाने का जो थाली सिस्टम है वो सबसे अच्छा है, उसमें प्रोटीन भी है, फाइबर भी है, कार्बोहाइड्रेट भी है। और बाकी जगह चाइना में हंड्रेड परसेंट कार्बोहाइड्रेट है, चाहे चाउमीन हो, चाहे बर्गर हो, चाहे पिज्जा हो, और वह क्या करेगा, हेल्थ के लिए कभी भी फायदेमंद नहीं होगा। आप कनाडा चले जाइए तो बर्गर, बर्गर में क्या है, आलू और पाव रोटी, आलू दोनों क्या है, हंड्रेड परसेंट कार्बोहाइड्रेट है। ठीक है, फैट है ना, तो नहीं फैट नहीं कह सकते, कार्बोहाइड्रेट है। ठीक है, तो कहने का मतलब है कि आज हमारा जो धर्म था उसमें जो साइंस के तत्व हैं उस पर भी हम सर्च कर रहे हैं, उसको प्रूव करने की कोशिश कर रहे हैं कि हमारे जो बातें कही गई हैं हमारे वेदों में और बाकी जगहों पर, उसमें से बहुत सी बातें क्या हैं, धार्मिक आधार पर जो कही गई हैं वो विज्ञान के आधार पर भी क्या है, सही है। जैसे शुगर के इलाज के लिए हम क्या कर रहे हैं, आयुर्वेद की तरफ जा रहे हैं, और सारी बीमारियों के इलाज के लिए हम किसकी तरफ जा रहे हैं। आज ही बता दें, लीवर का ट्रीटमेंट अगर ट्रांसप्लांट नहीं कराना है तो किसी भी पैथी में लीवर का ट्रीटमेंट नहीं है, सिर्फ कहाँ है, आयुर्वेद में है। इंग्लिश डॉक्टर भी अगर लीवर का ट्रीटमेंट लिखेगा तो क्या लिखेगा, आयुर्वेदिक दवाई लिखेगा। आयुर्वेद के सिवाय लीवर के ट्रीटमेंट की और कहीं दवा नहीं है, आप पता कर लीजिएगा। ठीक है, हाँ, तो धार्मिक विषयों पर वैज्ञानिक दृष्टिकोण से विचार विमर्श हो रहा है। धार्मिक मुद्दों पर तर्कसंगतता लाने के लिए वैज्ञानिक दृष्टि से खोज की जा रही है। जैसे राम सेतु की खोज हुई, ठीक है ना, पहले राम के अस्तित्व पर संकट था तो राम सेतु की खोज हुई। राम का जन्म कब हुआ था तो नासा ने जो जन्म कुंडली का सॉफ्टवेयर बनाया तो उससे वो बात सिद्ध होती कि भाई जो रामायण में लिखा है कि इस नक्षत्र में इस स्थिति में जन्म हुआ, तो साइंस ने उसको क्या किया, प्रूव किया। बहुत सारे आपको जैसे महाभारत की घटना को हम पहले क्या मानते थे, मिथक मानते थे, लेकिन अब महाभारत कालीन क्या मिल रहा है, साक्ष्य मिल रहे हैं। तो साक्ष्य किससे मिले, साइंस से तो मिले ना। कार्बन डेटिंग हम कर रहे हो क्या है, साइंस है। तो बहुत सारे ऐसी बातें हैं जो उसको साइंस क्या कर रही है, प्रूव कर रही है, ठीक है ना। तो और उसके अनुरूप उस धार्मिक विश्वास की पुष्टि या प्रतिपुष्टि की जा रही है। अगर पुष्टि हो गई तो वो क्या हो गया, अच्छा है, और नहीं पुष्टि हुई तो छोड़ देंगे। धर्म में अगर अंधविश्वास आ गया तो छोड़ देंगे, ठीक है ना। इस तरह शोध का, इस तरह के शोध का उद्देश्य समाज में अंधविश्वास को बढ़ावा देने से रोकना है। अगर शोध हुआ, अगर धर्म में सही बात लिखी है तो धर्म समाज उसको क्या करेगा, स्वीकार करेगा, और गलत बातें लिखी है तो अस्वीकार कर देंगे, उसको मना कर देंगे, इस तरह का कोई विचार नहीं है। हम सती प्रथा, पर्दा प्रथा, जाति प्रथा को किसी भी तरह से सही नहीं ठहरा सकते हैं, लेकिन बाकी जो बातें बहुत सारे हमारे धर्मों में हैं उसको हम क्या कर सकते हैं, साइंस के तौर पर सही ठहरा सकते हैं, ठीक है। अब लोगों के बीच में धार्मिक मूल्यों के प्रति तर्क संगतता को बढ़ाना है कि धर्म को सिर्फ बाबा जी प्रवचन दे रहे हैं इस आधार पर मत स्वीकार करिए, धर्म को अपने वैज्ञानिकता, अपने विवेक के आधार पर क्या करिए, जज करिए, और उसमें लगता है कि ये चीज़ सही है तो क्या करिए, स्वीकार कर लीजिए, नहीं तो रिजेक्ट कर दीजिए। अब जो प्रशासनिक अधिकारी वाली बात हम लोग कर रहे थे, एक प्रशासनिक अधिकारी से अपेक्षा की जाती है कि वह अपने दायित्व का निर्वहन न केवल वैज्ञानिक दृष्टि से करे, बल्कि उस उन दायित्वों का निर्वहन करते समय अत्यंत संवेदनशील और नैतिक भी हो, सेंसिटिविटी भी हो और मोरालिटी भी हो। और सेंसिटिविटी और मोरालिटी किसका हिस्सा, धर्म का हिस्सा, ठीक ना। तो हमने हर एंगल को लाया कि सिर्फ प्रशासन ही नहीं, डॉक्टर भी ऐसा हो सकता है, ठीक ना। तो यहाँ पर संवेदनशील भी हो, नैतिक भी हो, ठीक है। जैसे चलिए मैं आपको एक केस स्टडी समझाता हूँ, ठीक है। एक गरीब आदमी है, बहुत गरीब है, पांच दिनों से खाना नहीं खाया है, ठीक है ना। और वो आपके पास आता है कि आप कलेक्टर साहब, आप कलेक्टर हैं और आपसे मदद मांगता है, ठीक है ना, कि हमारी मदद करिए और नहीं तुरंत हमको खाना मिलेगा तो हम मर जाएंगे।
कैसे उसकी मदद करेंगे? और मदद करने के जो सरकारी पैरामीटर हैं उसमें वो फिट नहीं बैठता है। सरकारी पैरामीटर का मतलब बीपीएल कोटे से आता हो, ठीक है ना, या उसका आधार कार्ड जो है पीडीएस सिस्टम से जुड़ा हुआ हो, जो सरकारी पैरामीटर से उस पर वो फिट नहीं बैठता है कि सरकार की योजनाओं का लाभ देकर के आप तुरंत उसकी मदद कर सकते हैं। तो क्या करेंगे? ऐसे तो रोज 200 लोग पहुंचते रहेंगे आपके पास सुबह शाम। नहीं नहीं कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि नहीं कर सकते हैं, लेकिन अगर ऐसा करने लगिएगा तो आपकी कितनी सैलरी होगी? ईमानदारी से बताइएगा तो, ऊपर वाली कमाई नहीं, सिक्सटी सेवेंटी, और 200 लोग खाने के लिए रोज आ जाए तो आप क्या खाइएगा? तो क्या करेंगे आप? बात समझ में आ रही है? ऑनलाइन वाले आप लोग भी जरा बोलते रहो भाई, ठीक है ना। तो कैसे करेंगे मदद? क्या? हाँ हाँ, तो देखिए अब हम क्या कर सकते हैं, देखिए हाँ
मदद करेंगे दोनों एंगल से, ज्ञान के एंगल से, धर्म के एंगल से।
देखिए अभी उसको किसकी ज़रूरत है, विज्ञान की धर्म की? इमीडिएट उसको धर्म चाहिए, किसी तरह उसको खाना चाहिए तुरंत। तो किसी से हम किसी से दान दिलवा दे सकते हैं, बहुत सारे एनजीओ आपके यहाँ काम कर रहे हो, किसी को फ़ोन करते हैं भैया इसकी, लेकिन विज्ञान क्या कहता है कि गरीब है ना, खाने के बिना तो हम क्या करें, उसका आधार बनवा दें, उसका जो भी जो डॉक्यूमेंट नहीं है उसके पास, डॉक्यूमेंट सारे बाद में बनवा देंगे, भाई अभी खाना खा लो, डॉक्यूमेंट बनवा देंगे, अगले महीने से क्या होने लगेगा, पीडीएस सिस्टम के थ्रू सारा उसको स-, जो सुविधाएं गवर्नमेंट की फैसिलिटीज हैं वो सब मिलने लगेंगी। तो वहाँ पर क्या जो काम किया वो क्या है उस समय नहीं, ये तो डिपेंड करेगा सिचुएशन पे कि पहले धर्म लाना है कि पहले विज्ञान लाना है। यहाँ पर पहले धर्म की उसकी नैतिकता के आधार पर क्या की जाए, मदद की जाए, उस गरीब आदमी की नैतिकता के आधार पर मदद की जाए। और विज्ञान इसलिए लाना है कि उसकी मदद हमेशा होती रहे, कायम रहे। कि हम एक दिन तो खिला सकते हैं फ्री में, एनजीओ एक दिन खिला सकता है, तीसरे दिन तो नहीं खिलाएगा। तो सरकार की जो इस तरह की योजना है उसका उसको बेनिफिट दिला देंगे, अपना वो जब तक जिंदा है खाता रहेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमको तुरंत उसको रिलीफ देना है तो धर्म है, और लॉन्ग टर्म में रिलीफ देना है तो विज्ञान है, ठीक है। तो इस तरह से भी सोच लीजिए। हम आपको सोचने का तरीका दे रहे हैं, जरूरी नहीं कि ये लिखिएगा ये, और लिख भी सकते हैं, और जरूरी नहीं कि मैं जो लिखा हूँ वही लिख सकते हैं, नहीं। बात समझ में आ रही है? ऑनलाइन विकास, तो इसलिए जरूर कोशिश ये करिए कि कहीं पर भी, जैसे कोई आदमी, आप अपनी कार से जा रहे हैं, ऑफिस जा रहे हैं, ऑफिस पहुंचना टाइम से आपका क्या है, वैज्ञानिक दृष्टिकोण, आपका धर्म भी है। लेकिन अगर किसी गरीब की अगर एक्सीडेंट हो गया रास्ते में, उसकी मदद करना है तो अगर लेट से भी जाएंगे तो नैतिकता आपकी ये कहती है कि उसको हम इलाज कराना चाहिए, उसको पहले देखना चाहिए, उसकी मदद करनी चाहिए, ठीक है ना। तो जरूरत पड़ने पर कहीं पहले नैतिकता आ सकती है, जरूरत पड़ने पर कहीं धर्म आ सकता है। जैसे मान लीजिए आपके सामने आपका बेटा ही अपराधी हो तो क्या करेंगे, नैतिक धर्म या विज्ञान? यहाँ विज्ञान काम करेगा। धर्म को अगर यहाँ ला दिए तब तो बेटवा को बचाना पड़ेगा, ठीक ना। तो यहाँ पर क्या चाहिए, विज्ञान चाहिए कि नहीं, हमारे लिए तार्किक दृष्टि से हमारे सामने चाहे बेटा हो या कोई और हो, दोनों क्या है, सेम है, सबके साथ न्याय होगा, ठीक है। तो ये सिचुएशंस पे डिपेंड करेगा कि पहले विज्ञान लाए या पहले धर्म लाए, ठीक है, हाँ ठीक है। तो प्रशासनिक अधिकारी से अपेक्षा की जाती है कि वह अपने दायित्व का निर्वहन न केवल वैज्ञानिक दृष्टि से करे, बल्कि उन दायित्वों का निर्वहन करते समय अत्यंत संवेदनशील। इसीलिए प्रशासन अधिकारियों को प्रशिक्षण देते समय अब किसकी बात की जा रही है, सेंसिटिविटी की, संवेदनशीलता की। क्योंकि संवेदनशीलता नहीं रहेगी ना तो आप उसकी मदद तो करेंगे लेकिन तेजी से नहीं करेंगे। जैसे हम मान लीजिए डॉक्टर हैं, कोई मरीज आया, ठीक है, कोई आके हम बताया, नर्स बताइए सर एक मरीज आया बहुत सीरियस है, अच्छा रुको ये जरा लाओ ना यार, देखेंगे तो बिजी हो जाएंगे, पहले नाश्ता कर लेते हैं, सुबह से नाश्ता नहीं किए हैं। अब उधर मरीज मर रहा है और हम बैठ के क्या कर रहे हैं, नाश्ता कर रहे हैं। अरे तिवारी जी आप भी आ गए, आइए आइए दो मिनट मुलाकात कर लेते हैं। तो पता चला कि उधर मरीज मर रहा है और हम क्या कर रहे हैं, नाश्ता कर रहे हैं, तिवारी जी से मिल रहे हैं, ठीक है ना। उसी में कोई सोर्स लेके आ गया, अरे डॉक्टर साहब हम उनके भतीजे हैं, अच्छा आओ तुमको देख लेते हैं। उधर मरीज क्या हो रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या हुआ, हमारी संवेदनशीलता होनी चाहिए, नहीं हम सा, सा, खाना बाद में खाएंगे, किसी और से बाद में मिलेंगे, पहले उस आदमी से मिले जिसकी जान बचाना जरूरी है। तो वहां पर हमें विज्ञान नहीं सिखाएगा, वहां पर हमें किस कौन सिखाएगा, धर्म सिखाएगा, संवेदनशील होना, ठीक है ना। प्रशासनिक अधिकारी के साथ भी ऐसा है, ठीक है। तो इसीलिए अब प्रशासनिक अधिकारियों को वैज्ञानिक दृष्टिकोण के साथ साथ सत्यनिष्ठा नैतिकता का भी प्रशिक्षण दिया जाता है, ठीक है। तो प्रशासनिक दृष्टिकोण भी आ गया, आगे चलते हैं। हाँ, इसीलिए मेडिकल एथिक्स है, तो वो तो लिखा हमने ना, इसीलिए वहाँ मेडिकल एथिक्स है, यहाँ प्रशासन में जाना है तो प्रशासनिक एथिक्स है, ठीक ना, वो तो हमने उसमें लिखा हो ना। हाँ, वो संदेश वही है।
ठीक है, अब दूसरा जो एंगल था, यदि विज्ञान की दूसरी तरफ विज्ञान की बात की जाए तो आज मानव जीवन में माँ की कोख से लेकर कब्र तक विज्ञान व्यक्ति के जीवन में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। ठीक है ना, है कि नहीं? माँ के कोख में बच्चा आया, वहां से विज्ञान की भूमिका शुरू हो जाती है। दवाई है, ट्रीटमेंट है, एक्सरे है, अल्ट्रासाउंड है, जो कुछ भी है। ठीक है, तो पूरी लाइफ में विज्ञान की भूमिका है। लेकिन उस विज्ञान में धर्म ना हो तो वह इतना अनैतिक हो सकता है कि समूची मानव जाति के लिए ही पतन का कारण बन सकता है। जैसे हम सभी क्या करते हैं, अल्ट्रासाउंड कराकर देखते हैं कि मेल चाइल्ड है या फीमेल चाइल्ड है, ठीक है ना, और अल्ट्रासाउंड फ्री कर दिया जाए, नहीं हम जज करेंगे कि मेल है फीमेल है, तुमको जो करना है करो, तो सब क्या करेंगे, मेल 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 खुश करते चले जाएंगे, फीमेल खत्म हो जाएंगी एक दिन, अगर मान लो ऐसा हुआ तो फिर क्या होगा, सारे मेल मर जाएंगे एक दिन और सृष्टि क्या हो जाएगी, हो जाएगा ना। अगर हम फीमेल को मारते चले जाएं तो अंत में क्या होगा, मेल तो अकेले बच्चा पैदा कर नहीं सकता, तो फिर सृष्टि खत्म हो जाएगी, हम अगर ऐसे ही सोचे तो। तो इसलिए विज्ञान ने ये बच्चे का परीक्षण करने के लिए वो तो ला दिया अल्ट्रासाउंड, वो अच्छी चीज़ थी कि भाई पेट में बच्चे को कोई प्रॉब्लम हो रही है, दिक्कत हो रही है, मदर को कोई प्रॉब्लम हो रही है तो ट्रीटमेंट हो जाएगा। लेकिन हमने उसका क्या किया, नैतिकता हटा दी, तो क्या यूज होने लगा उसका, मिसयूज होने लगा, और हम लिंग परीक्षण करने लगे और भ्रूण हत्या जैसी घटनाएं हमारे समाज में आने लगी। हाँ, क्या चीज़? तो भाई देखो, नहीं तो ये तो मेल चाइल्ड के लिए भी हो सकता है, नहीं नहीं ये तो मेल चाइल्ड के लिए भी हो सकता है। अगर अब मेरे पास पैसा नहीं है तो जो मैं मेल चाइल्ड को भी नहीं दे सकता हूँ वो सारी चीज़ें, तो बच्चा ही पैदा ना करो ना। ये, हाँ? अगर मेरे पास भाई पढ़ाना है तो चाहे लड़के को पढ़ाऊँ या लड़की को पढ़ाऊँ, फीस तो दोनों के बराबर होगी, ट्रीटमेंट दोनों का बराबर होगा। हाँ, हर जगह होता है, किसी भी स्कूल में। यहाँ पर आपको फीस क्या लड़के की अलग लगे, लड़की की अलग लगेगी?
आजकल तो सारे
गांव में नहीं तो वो गलत है ना, वही वो गलत है, वो वो धर्म नहीं है।
इंडिया में ज़्यादातर देखा जा रहा है लड़कियों को ज़्यादा ज़ोर दिए जा रहा है।
नहीं, नहीं वो अलग बात, देखो अब उस पर नहीं जाऊंगा, लेकिन मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि अगर विज्ञान ने अल्ट्रासाउंड दिया कि भाई माँ और बच्चे दोनों को स्वस्थ रखा जा सके, लेकिन आपने नैतिकता हटा दी तो क्या हुआ उसमें, आप भ्रूण हत्या करने लगे, आप जज करने लगे कि उस विज्ञान ने क्या किया, अनैतिकता ला दिया कि हम नहीं फीमेल फोर्टिसाइड को बढ़ावा देंगे, बढ़ावा दिया तो किस वजह से कि विज्ञान का क्या किया हमने, मिसयूज किया। और मिसयूज क्यों किया? हमारे अंदर नैतिकता नहीं किया, अरे वो जन्म लेगा तो मेरा ही तो बेटा होगा ना, या मेरी ही तो बेटी होगी। अगर इतनी नैतिकता तो क्यों उसको हम उसके कोख में मार दे रहे हैं? अगर नैतिकता इतनी रहेगी, और सबसे बड़ी बात, एक एक बेटी का दुश्मन उसकी माँ बन बैठी है, चाहे वो सामाजिक दबाव हो चाहे परिवार का दबाव हो। भाई उस फीमेल फोर्टिसाइड के लिए जिम्मेदार अंतिम में कौन? माँ। एक महिला ही महिला का उसमें हत्या कर रही है। हाँ, सामाजिक दबाव है, परिवार का भी दबाव है, या उसकी अपनी मजबूरियां हैं, लेकिन अनैतिक हुआ ना। तो ये विज्ञान क्या कर सकता है? लिंग निर्धारण को अगर अनैतिकता से परे कर दिया जाए तो बच्चियों के गर्भपात की आशंका बढ़ जाएगी। ये भी विज्ञान और धर्म का एक रिलेशन है, ठीक है ना। तो लिंग निर्धारण करना अनैतिक होने की स्थिति में गर्भपात की स्थिति उत्पन्न करेगा, ठीक है। आज हम लोग किसकी बात कर रहे हैं? ये तो दूसरा क्या क्या हाँ, इसी प्रकार आज मानव जीवन में किसकी बात हो रही है, ठीक है ना। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के गॉडफादर कौन? हम्म, बताओ भाई। Geoffrey Hinton. Geoffrey Hinton. Geoffrey Hinton ने सबसे बड़ी चुनौती दी है, ये वार्निंग दी है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को अगर इसके रिसर्च को नहीं रोका गया तो ये समूची मानव जाति के लिए क्या हो सकता है? खतरा हो सकता है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या? साइंस है, और इस साइंस के साथ अगर नैतिकता नहीं लाई गई तो फिर मानव जाति को खतरा हो सकता है। कैसे? रोबोट्स, टर्मिनेटर एक मूवी आपने देखी होगी, ठीक है ना। टर्मिनेटर मूवी देखी कि नहीं देखी है? जाके देखिएगा। तो उसमें क्या हुआ भाई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर आधारित रोबोट बने, रोबोट्स में भी इमोशन आ गया, तो वो सारे रोबोट्स मिलकर क्या हो रहे हैं, ह्यूमन पर ही अटैक कर दे रहे हैं कि इनको मार डालेंगे, नहीं तो ये आदमी हमें रेगुलेट करते रहेंगे, ठीक है। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ऐसा भी काम कर सकता है जो आदमी दस साल में करेगा वो दस मिनट में कर देगा। तो आदमी की आदमी से आवश्यकता क्या हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। कुछ दिन पता चला कि वो हस्बैंड वाइफ का भी काम करने लगा। जिस तरह से साइंस डेवलप हो रही है कर सकता है। तो हमें नेचुरल ह्यूमन हस्बैंड वाइफ की जरूरत नहीं रही, माँ की जरूरत नहीं रही, अब तो आर्टिफिशियल ओम भी आ गया, पढ़ा कि नहीं पढ़ा है? तो माँ की जरूरत नहीं रही। तो ऐसी स्थिति में जब हम हमारी दूसरे से जरूरतें खत्म हो जाएंगी तो समाज कहाँ बचेगा, संबंध कहाँ बचेगा, लगाव कहाँ बचेगा, इमोशंस कहाँ बचेगा।
ये सब तो किसके हिस्से हैं? समाज, संबंध, इमोशंस, लगाव सब किसके हिस्से? धर्म का हिस्सा है, ठीक है ना। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के क्षेत्र में भूमिका बढ़ती जा रही है। चैट जीपीटी वगैरह नया आया है, आप लोगों ने देखा होगा, लेकिन इसके दुरुपयोग की आशंका से भी इनकार नहीं किया सकता है। जितने फ्रॉड हो रहे हैं ऑनलाइन, वो सब में क्या है, एआई काम कर रहा है, ठीक है ना, ठीक है। दुरुपयोग रोकने के लिए जरूरी क्या है? अगर हम चाहते हैं कि एआई का यूज हो, मिसयूज ना हो, तो क्या करें? उसको, उसको, उसको भी नैतिकता पढ़ानी होगी, या उसको इस तरह से समझाना होगा, या उसको जो इन्फॉर्मेशन दी जा रही है उसमें मोरल वैल्यू को भी क्या करना पड़ेगा, इनकलकेट करना पड़ेगा, शामिल करना पड़ेगा, ठीक है ना। एक सैनिक, एक और एंगल देखिए, एक सैनिक है, बहुत कुशल है, बहुत कुशल योद्धा है, ठीक है, लेकिन नैतिक नहीं है तो देश के लिए जान दे सकता है? नहीं। नैतिक नहीं है तो देश के लिए जान देगा? नहीं। योद्धा अपनी नैतिकता के लिए जान देता है, हाँ ये मेरी मातृभूमि है, उसका धर्म के लिए जान देता है। वो साइंस की दृष्टि से सोचेगा तो अरे गोली चलेगी, निकल जाओ यार यहाँ से। तो अगर वो अच्छा कुशल योद्धा है तो उसके अंदर विज्ञान है, लेकिन सिर्फ विज्ञान से वो नहीं लड़ता है, वो जान देता है किसके लिए? धर्म के लिए, ठीक ना। तो सैनिक यदि वैज्ञानिक दृष्टि से बहुत कुशल है लेकिन नैतिक दृष्टि से सक्षम नहीं है तो वह देश के लिए हानिकारक हो सकता है। या तो लड़ेगा नहीं, या बहुत कुशल है तो क्या कर सकता है, देश की जानकारी दूसरे देश को लीक भी कर सकता है, ठीक है ना। नैतिकता नहीं कि हमारे अपने देश की बात है, लीक कर सकता है, देश का नुकसान हो सकता है। यहां से भी देख सकते हैं। सामाजिक जीवन में पति पत्नी के बीच में केवल वैज्ञानिकता हो, ठीक है, तो क्या होगा, रोज झगड़े होंगे, ठीक है। भाई पत्नी कहेगी ना कि हम खाना बनाने का ठेका लिए हैं, पति कहेगा हम कमाने का ठेका लिए हैं, तो फिर होगा, हर चीज को लेकर होगा। तो कहेगा आधा बर्तन तुम धो तो आधा बर्तन हम धोएं, ठीक है ना। तो हर चीज में, तो वहां उस संबंध को अगर बहुत दूर तक चलाना है तो क्या चाहिए, धर्म चाहिए, ठीक है ना। और केवल धर्म हो तो क्या, तुम रूठी रहो मैं मनाता रहूं, कि अदाओं में बड़ा मजा आता है। तो अगर सिर्फ धर्म भी रहेगा तो क्या होगा कि पत्नी से हम धर्म की अपेक्षा करेंगे, भैया तुम पैर दबाओ, खाना भी बनाओ, बच्चों को भी देखो, ये कर लो वो कर लो। तो ऐसी स्थिति में वो भी इरिटेट हो जाएगी, तुम कमा के लाते नहीं हो, घर में बैठे हुए हो, किसी लायक नहीं हो, और पत्नी धर्म की अपेक्षा कर रहे हो, तो सिर्फ धर्म से भी वो परिवार नहीं चलेगा। तो अगर पति पत्नी की लाइफ स्मूथली चलनी है तो दोनों चाहिए। उन संबंधों में वैज्ञानिकता भी चाहिए कि महिला है तो उसको भी आराम चाहिए और उसमें नैतिकता भी चाहिए। परिवार भी चलेगा स्मूथली जब धर्म और विज्ञान को हम क्या करें, मिला दें। ठीक है, कंक्लूजन। इसी प्रकार पति पत्नी के बीच संबंध केवल धार्मिकता पर आधारित हो। हमारे यहाँ सात जन्मों का बंधन है, एक जन्म तो झेल नहीं पा रहे हैं, सात जन्म तो छोड़ दो, है कि नहीं? ठीक है, तो सात तो सिर्फ धार्मिकता पर आधारित होगा तो नहीं चलेगा। अब उसको क्या चाहिए? विज्ञान चाहिए, ठीक ना, तभी वो संबंध अब बहुत लॉन्ग टर्म तक स्टेबल रह पाएंगे। ठीक है, हाँ। प्राचीन काल में एक और कहानी है, ठीक है ना, एंशिएंट इरा में आपने सुना होगा ये कहानी, गुरु शिष्य की परंपरा रही है, ठीक है ना। तो गुरु के पास बहुत अधिक नॉलेज होता था, होता था, जो लिखा है आप पढ़ लीजिएगा, मैं कहानी सुना देता हूँ। तो गुरु जो है अपने छात्रों को बहुत ज्ञान देता था, ठीक है, तो ज्ञान जो है वो पूरी तरह साइंस है, लेकिन जब वो छात्र को ज्ञान देता था तो हर छात्र को पूरा ज्ञान नहीं देता था। वो ज्ञान देते समय जरूर देखता था कि ये मेरा छात्र उस ज्ञान का यूज करेगा या मिसयूज करेगा। अगर उसको लगता था कि जो मेरा ज्ञान है ये बहुत अच्छी चीज है, लेकिन इसका छात्र मेरा क्या कर सकता है, बहुत टैलेंटेड छात्र है लेकिन क्या कर सकता है, मिसयूज कर सकता है, तो उस ज्ञान को उस छात्र को नहीं देता था। सुना कि नहीं कहानी? हाँ, नहीं सुने? पहले के समय में जब गुरु बच्चे को ज्ञान देता था तो वो ज्ञान देते समय जरूर देखता था कि वो अगर समाज के लिए इसको क्या करेगा, यूजफुल है, इसके अंदर सेल्फलेसनेस, स्वार्थी नहीं है ये, तब तो उसको ज्ञान देता था कि वो समाज की भला के लिए काम करेगा। और यदि ये स्वार्थी है तो उस ज्ञान का क्या कर सकता है, मिसयूज कर सकता है, और मिसयूज करेगा तो अपनी भलाई के लिए काम करेगा, इसलिए इसको ज्ञान सिखाओ ही नहीं। तो कई ऐसे ज्ञान थे जो गुरुओं के साथ मर गए और उन्होंने अपने छात्रों को नहीं सिखाया, क्योंकि छात्र को, सॉरी, उस गुरु को उस तरह का योग्य छात्र ही नहीं मिला। एक बात समझिए, छात्र को पात्र होना पड़ता है, कहते हैं पात्र मतलब क्या होता है, लायक, ठीक है ना। और पात्र का मतलब एक और अर्थ होता है बर्तन, कहते हैं बर्तन को हम क्या बोलते हैं, पात्र। और पात्र कभी फ्लैट नहीं होता है, पात्र हमेशा थोड़ा सा मोल्ड होगा, ठीक है ना। तो आप अगर छात्र हैं और आप पात्र कब बनेंगे, जब आप झुकेंगे, आप जितना मोल्ड होंगे, आप पूरी तरह फ्लैट रहिए और हम ज्ञान देते जाएं, इसमें टिकेगा नहीं। तो जितना आप ज्ञान लेने के लायक हैं उससे ज्यादा अगर हम देंगे तो आप उसको कंसीव ही नहीं कर पाएंगे, उसको आप एडॉप्ट ही नहीं कर पाएंगे, उसको समझ ही नहीं पाएंगे। इसलिए आप पहले अपने अंदर क्या लाइए, पात्रता, मोल्ड होइए, झुकना सीखिए, गहराई लाइए। जितनी गहराई आप लाएंगे उससे ज्यादा हम आपको देंगे। और उससे अगर आपके अंदर गहराई नहीं है और हम दे दें तो आपके सर के ऊपर से गुजर जाएगा।
ठीक है ना? तो जरूरी क्या है? तो अगर हम देते समय, ज्ञान देते समय इसको सिखाएं इस बच्चे को, और वो उसका क्या करे, मिसयूज करे, तो उसको ज्ञान देना ही नहीं है, क्योंकि उससे समाज का क्या होगा, नुकसान होगा। ठीक है ना? बात समझ आ रही है? ठीक है। कई बार ऐसा हुआ कि गुरु ने देखा कि भाई ये तो सीख गया, बाबा रामदेव के भी गुरु थे, वो रामदेव को सिखाए नहीं, रामदेव ने उनको किडनैप कर लिया, अभी भी पता नहीं, पता चला मर गए कि क्या हुआ, और उनकी सारी जो नॉलेज थी, किताबें थी, सब लेकर के आज ब्रांड बनाकर बेच रहे हैं। आप पढ़िएगा उनकी कहानी, ठीक है ना? कई बार ऐसा होता है। तो ये प्राचीन काल में इस तरह की परंपरा थी कि गुरु शिष्य परंपरा में ये देखा जाता था, गुरु ज्ञान देते समय देखता था कि शिष्य नैतिक है या अनैतिक है। अगर नैतिक है तो उसको ज्ञान देता था कि उसको वो समाज के हित में प्रयोग करेगा, और अगर वो अनैतिक था तो नहीं देता था, क्योंकि उससे समाज का नुकसान होगा। ठीक है ना? ये भी था। तो ये पूरी इसमें कहानी है। तो कई बार ऐसे ज्ञान थे कि जो उसकी गुरु की मृत्यु के साथ ही क्या हुआ, मर गया। राजा बहुत योग्य है, लेकिन अगर नैतिकता नहीं है तो उत्तर कोरिया राजा साहब क्या है, योग्य है निश्चित रूप से भाई, तैंतीस साल में इतना देश चला रहा है बढ़िया, तैंतीस चौंतीस साल का आदमी है, फिर भी क्यों लगाते हैं हम तानाशाही का आरोप? योग्य तो है, देश चला रहा है तो बिना योग्यता तो देश नहीं चला रहा। तानाशाह है, तानाशाह का मतलब क्या, नैतिकता नहीं है। मोदी जी भी देश चला रहे हैं, योग्य हैं, लेकिन कई बार क्या आरोप लगता है, हा? तानाशाही कर रहे हैं, लोकतंत्र की हत्या कर रहे हैं, आरोप लग रहा है ना? क्यों? कहीं कुछ अनैतिक हो रहा है, है ना? मोदी का विजन में कोई डिफरेंस नहीं, कोई अच्छी गलत बात नहीं है। अनैतिक सिर्फ इतना हो रहा है कि आप विपक्ष को कॉन्फिडेंस में, ये नीति कहती है कि विपक्ष भी अगर डेमोक्रेसी में तो उसकी भी बात सुनी जानी चाहिए, वो नहीं हो रहा। इसी की वजह से मोदी ने जितने काम किए हैं वो सब तेजी से काम किए हैं। दस साल में बिहार में पुल नहीं बन पाया, दस महीने में उसने संसद बना के रख दी, काम तो किया, लेकिन उस संसद की बैठक में विपक्ष को ही नहीं बुलाया। ये क्या हो गया? आप अगर नहीं भी विपक्ष आ रहा था तो आप राजा हैं, आप नेतृत्व करता हैं, ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप क्या करें, जा करके उनको मनाइए और बुलाकर लाइए। मनाइए तो नहीं, क्षमा बगन को चाहिए छोटन को उत्पात।
अगर मैं प्रधानमंत्री हूं तो मुझे झुकना पड़ेगा, और झुक किसके सामने रहा हूं? अपनों के सामने। अगर मैं आपके सामने झुक जाऊं तो मेरी कोई इज्जत कम नहीं हो जाएगी। इसका बहुत बढ़िया एग्जाम्पल मैं बताता हूं। चंद्रशेखर जी प्रधानमंत्री हुआ करते थे, ठीक है ना। तो उनके घर से हमारे बहुत अच्छे रिलेशन है। तो उनकी जो बेटे ने शादी की वो इंटरकास्ट कर ली, ठीक है। और उस समय की जब उनके वो प्रधानमंत्री थे बलिया, ठीक है ना। तो जब शादी हो गई तो पता चला कि भैया सब ठीक है, पूरे देश से विदेश से मेहमान आ गए। तो शाम को ये पहुंचे अपना भाई, वहाँ से इब्राहिम पट्टी उनका गांव है, पहुंचे। तो गांव के जो और लोग थे पटीदार वगैरह, उनसे कहता हूँ कहो गौवा का कुल ना दिखाई देता वहाँ सर। तो जमीन से जुड़े आदमी थे चंद्रशेखर जी, गौवा का कुल ना दिखाई देता वहाँ सर। तो गांव वाले बताए कि दूसरे जातिया में बियाह होता ना तो कुल तान दे ले वहाँ सर। तान देने का मतलब समझ रहे नहीं कि वो, हाँ, कि वो आपके यहाँ खाना खाने नहीं आएंगे। गांव वालों को, गांव वालों ने मना कर दिया कि भैया दूसरे जात में शादी कर रहे हैं, हम लोग खाना खाने नहीं आएंगे, ठीक है। चंद्रशेखर जी पूरा गांव गांव घूमे रात में और सबको मना करके ले आए कि जौले ना चलब तोले बियाह ना हुई, लड़का वहां से गलती हो गई, वो जमाना बैलगाड़ी गई, अब हवाई जहाज से आदमी चलत है, समझाए थे और मना करके ले आए और तब शादी हुई। नहीं मना कर देते तो क्या हो जाता, प्राइम मिनिस्टर था भाई, कुछ नहीं, क्या कर लेते आप उसका। लेकिन उस आदमी ने उस परंपरा का ख्याल रखा कि नहीं मुझे मनाना चाहिए, धर्म का पालन किया। तो मना लीजिए, वो भी सांसद है, आप ही के देश का नागरिक है, कोई दुश्मन तो है नहीं। तो वही कह रहा हूं कि राजा बहुत योग्य और शक्तिशाली हो, वैज्ञानिकता भी हो, लेकिन वो जनता के लिए अगर तानाशाही का मार्ग अपना ले, चाहे वो हिटलर हो, चाहे मुसोलिनी हो, चाहे कोई और हो, तो क्या हो सकता है उसको या तो आप राजधर्म दिलाइए तभी वो लोक कल्याण के लिए काम करेगा, ठीक है ना। और राजधर्म, राजधर्म का मतलब क्या, एक राजा का क्या धर्म, और नहीं याद दिलाए तो फिर वो क्या हो जाएगा, तानाशाह हो जाएगा, अपने देश के लिए क्या हो जाएगा, हानिकारक हो जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ भी राजधर्म, ठीक है ना। तो इस तरह से अब कंक्लूजन की तरफ आते हैं हम। इस प्रकार वैज्ञानिकता जहां आपकी क्षमता, वैज्ञानिकता क्या करेगी, आपकी क्षमता बढ़ाएगी। वैज्ञानिकता आपकी कल्पना करने की, इमेजिनरी पावर क्या करेगी, बढ़ाएगी। आपके चिंतन को बढ़ाएगी, आपकी शक्ति को समृद्ध करती है, शक्ति भी बढ़ाएगी। विज्ञान आपकी शक्ति को क्या करेगा, भाई हम दस हाथ का लाठी ले ले हैं, आप, आप जो है तो छोटा सा कट्टा लिए हैं, दो इंच का, तीन इंच का, छह इंच का, कौन भारी, कट्टा वाला। <laughs> हैं? बात समझ आ रही ना? छः इंच भाई, छः इंच सात आठ आठ इंच का कट्टा होता होगा, दूर से मार देगा जब तक लाठी तानेंगे। तो विज्ञान कई बार आपकी क्षमता को क्या करता है, बढ़ा देता है, हमेशा ही वही कर रहा हूं। तो क्षमता में वृद्धि करती है। वही धर्म यह सुनिश्चित करता है कि आपकी जो क्षमता, कल्पना, चिंतन है उसका प्रयोग क्या हो, सामाजिक और राष्ट्रीय हित की दृष्टि से हो। आपने जो ताकत विज्ञान से अर्जित की है वो ताकत किसके लिए, देश और समाज के हित में हो। वो कौन सुनिश्चित करेगा, धर्म सिखाएगा कि आप उसका यूज करिए अपने देश और समाज के लिए, मिसयूज मत कीजिए। उपरोक्त विवेचन के आधार पर कहा जा सकता है कि धर्म और विज्ञान एक दूसरे के पूरक हैं, एक दूसरे के बिना अधूरे हैं, एक दूसरे के बिना समाज के लिए विनाशकारी हैं, लेकिन एक दूसरे के साथ पब्लिक वेलफेयर है। ठीक है, तो इस तरह से कुछ लिखने की कोशिश करिएगा। जितना हमने समझाया जरूर नहीं कि यही लिखिएगा, लेकिन इस तरह की बातों से आप क्या कर सकते हैं, एक अच्छा निबंध लिख सकते हैं। ठीक है, देखिए धर्म का मतलब हमने इसीलिए समझा ना, धर्म में नैतिकता भी है, करते
धर्म में तो नैतिकता है,
हाँ हाँ हाँ, वो धर्म का मतलब रिलीजन नहीं, इसीलिए हमने कहा रिलीजन नहीं, मोरलिटी है, ड्यूटी है।
एक उसमें चाहे साइंस हो या धर्म हो, दोनों में नैतिकता ही है।
हाँ
धर्म में तीस परसेंट है, लेकिन साइंस में सत्तर परसेंट नैतिकता भी आपको दिखाया गया है।
हाँ एकदम एकदम ठीक है। तो हाँ हाँ, तो मैंने आज इसको आपको बता दिया।
एग्जाम्पल दे सकते हैं नैतिकता वाला।
हाँ, कुछ पूछना चाहिए? हमने नहीं किया क्योंकि अभी हम आपको एक मॉडल सिखा रहे हैं, ठीक ना। हाँ, और इसमें कहीं इस तरह का वो आनर वाला उस तरह का आया भी नहीं, अगर आता तो मैं यूज़ करता, ठीक है ना। तो एक हम अभी हमने अब स्टार्टिंग में कहा था कि ये आपके लिए एक मॉडल हो सकता है, ऐसा ही लिखना है, ऐसा नहीं कि जाके छाप दीजिए। इससे आपका थोड़ा दिमाग खुला होगा कि भाई जैसे हमने आनर कहा, लंगड़ कहा, तो आनर और लंगड़ में एक हंड्रेड परसेंट की समस्या और एक जगह फिफ्टी परसेंट की, तो उस एंगल को भी देखना जरूरी है, ठीक है। हाँ, तो समझ लिया आपने। ऑनलाइन वालों आप लोगों को समझने में कोई दिक्कत? बोलो भाई विकास, कोई दिक्कत नहीं ना? तो चलिए आज के लिए इतना ही। कल नहीं, मंडे को शायद मैं नहीं हूँ, मंडे ट्यूसडे शायद अतुल सर या नीलेश जैन सर क्लास लेंगे, और शायद उसके अगले दिन से मैं मिलूँगा आपसे, ठीक है। तो हर तरह का निबंध होना चाहिए, सिर्फ भोजपुरी पढ़ने से काम नहीं चलेगा, ठीक है ना। हाँ, क्योंकि तीन सेगमेंट हैं, ठीक है, और हर हाथ मुट्ठी तभी मजबूत बनेगी जब हर अंगुली क्या हो, मजबूत हो।
ठीक है ना। तो बाकी दो सेगमेंट और आपको तैयार करने हैं, तो उस पर जैन सर और अतुल सर है तो आपके साथ मदद करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। कुछ पूछना है ऑनलाइन ऑफलाइन तो आप लोग पूछ सकते हैं। हाँ हाँ हाँ, इस तरह से भी हो सकता है, ठीक है ना। लेकिन हमेशा याद रखिएगा, ठीक है, कि अगर कभी तुलना करें तो हम धर्म और विज्ञान में धर्म को जो हमारी ड्यूटी कहती है उसको ज़्यादा थोड़ा सा प्रेफरेंस देंगे। इसीलिए हमने लंगड़ और आंधर का एग्जाम्पल समझाया कि हाँ, बस वो चीज़ याद रखिएगा, बस इतना ही, उसको समझाने का पर्पज यही था, ठीक है। और कुछ पूछना है?
जो करता है वो कुत्ते से करता है, जब कानून आया तो कहीं ना कहीं वो भी देखा गया कि जो कर रहे हैं,
कौन? हाँ
उनके ये ख्याल है कि एक बच्चे रखा तो कुत्ते को मार दो, चाहे
नहीं, ये धर्म नहीं है।
नहीं, ये धर्म नहीं है,
हाँ,
मैं लेकिन कानून क्या बोलता है, ये बना दो हज़ार इक्कीस में, उसको मारना नहीं है, हमें उसको रखना है।
पहली चीज़, इकोसिस्टम में हर एक एनिमल की अपनी क्या है, भूमिका है, ठीक है ना। ईगल खत्म हो गए, आज रोड पर डेड बॉडी मिलती कि नहीं मिलती है? जब ईगल थे तो डेड बॉडी नहीं मिलती थी। इकोसिस्टम है एक, ठीक है ना। और कुत्ते को क्या पता इनको काटना है, उसको काटना सिखाया किसने? हमने। उसको प्यार करो, देखो प्यार करेगा। काटना या नहीं काटना, ऐसा नहीं कि वो आकर के काट देगा आपको। उसको प्यार करना सिखाई, प्यार करने का, ठीक है ना। ये चीज़ें होती हैं। उस जैसा उसके साथ आप उसको रोज दो डंडा मारिएगा तो एक दिन भौंकेगा जरूर वो, ठीक है। और कुछ पूछना है? अब मैं कुत्ता मैं चलो कुछ और मुद्दा लेके आओ, और देश में मुद्दा नहीं है, <laughs> ठीक है ना। हाँ, गर्व से कहो हम कुत्ते हैं, ठीक है ना। हाँ, क्यों? एक कुत्ता वफादारी का परिणाम है, ठीक है ना। कुत्ता जो है ये उसका अलर्टनेस का वो रिजल्ट है। सबसे बड़ा अलर्टनेस किसमें पाई जाती है? कुत्ता में पाई जाती है। सबसे बड़ा वफादार कौन? कुत्ता। तो उसमें क्या दिक्कत है? उस एंगल से बोलो। हमेशा जरूरी कि निगेटिव सोचें कि कुत्ता काट ही लेता है, पॉजिटिव सोचिए।
ठीक है, आज तो
मैं मतलब मैं यही कह रहा हूँ कि उसको आप अगर कोई चीज़ निगेटिव जा रही है तो सोचो उसका पॉजिटिव क्या हो सकता है।
सप्ताह में एक बार आ ही जाता वो
आने दो, हाँ चलो, हाँ एक मिनट, सॉरी, इसको नोट करिए।
अच्छा याद दिलाया आपने, मैं भूल रहा था। हाँ हाँ, कोई दिक्कत नहीं, बस दो मिनट, एक मिनट, एक मिनट। क्या जैसे अगला हर चली, हर मतलब समझते हैं नहीं?